टीम दृष्टि प्रस्तुत कर रही है किताबों की एक नई श्रृंखला, प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज। इस सीरीज में है छह पुस्तकें, जिनकी मदद से आप कर सकेंगे प्रीलिम्स परीक्षा के लिए दस हजार से अधिक प्रश्नों का अभ्यास, ताकि परीक्षा में अधिकांश प्रश्न आपको जाने पहचाने से लगें और आप आसानी से भेद सकें प्रीलिम्स का चक्रव्यूह। इन किताबों में शामिल हैं आज तक पूछे गए व भविष्य के लिए संभावित सभी प्रश्न, IAS, PCS, UGC NET, CDS, NDA व सीएपीएफ आदि सभी परीक्षाओं के प्रश्नों का संकलन, प्रत्येक प्रश्न के उत्तर की विस्तृत व्याख्या। प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज की छह किताबें हैं। भारतीय संविधान व राजव्यवस्था 1600 से ज्यादा प्रश्न, भारतीय इतिहास एवं कला संस्कृति 2300 से ज्यादा प्रश्न, भूगोल एवं पर्यावरण पारिस्थितिकी 2500 से ज्यादा प्रश्न, भारतीय अर्थव्यवस्था 1200 से ज्यादा प्रश्न, सामान्य विज्ञान एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी 1500 से ज्यादा प्रश्न, भारत 2020 बजट आर्थिक सर्वेक्षण व करंट अफेयर्स, इसमें है 1500 से ज्यादा प्रश्न। खरीदने के लिए संपर्क कीजिए अपनी नजदीकी बुक शॉप से या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट Drishti IAS dot com या मंगवा लीजिए अमेजॉन अथवा फ्लिपकार्ट से। आपकी सुविधा के लिए इन किताबों के डायरेक्ट लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिए गए हैं।
जिस विषय पर हम चर्चा करेंगे वह आंतरिक सुरक्षा के संदर्भ में सर्वाधिक चर्चित मुद्दों में से एक है और उसका नाम है नक्सलवाद। चूँकि मैं व्यक्तिगत रूप से छत्तीसगढ़ से जुड़ा हुआ हूँ, इसलिए इस विषय को पढ़ाते हुए मुझसे अपेक्षा होती है कि मैंने नक्सलवाद को देखा होगा, महसूस किया होगा या जिया होगा। मैं ये तो नहीं कह सकता कि नक्सलवादी घटनाओं के साथ बहुत साक्षात्कार का अवसर मुझे मिला है, लेकिन इस बात को मैं निश्चित तौर पर स्वीकार कर सकता हूँ कि छत्तीसगढ़ से बाहर जब भी मेरी या मेरे राज्य की पहचान की बात होती है तो ये बात ज़रूर की जाती है कि अच्छा, आप नक्सल स्टेट से आए हैं। और यही वो छवि है जिसको तोड़ने के लिए छत्तीसगढ़ और नक्सलवाद से प्रभावित अन्य सभी राज्य प्रयासरत हैं कि उनके राज्य में नक्सलवाद से परे भी बहुत कुछ है। उनका संसाधन है, उनके कौशल है, उनकी आदिवासी संस्कृति है, उनकी जीवन शैली है, उनका राष्ट्रीय आय में योगदान है, उनके राष्ट्र के विकास में योगदान है। हर वह राज्य जो इस नक्सलवाद नामक संकट से, समस्या से ग्रसित है, लंबे समय से इस बात का प्रयास कर रहा है कि इसका समाधान निकले और वह भारत में विकास की मुख्य धारा से जुड़कर कंधे से कंधे मिलाकर विकसित राज्यों के साथ आगे बढ़ सके।
तो आज के इस सत्र का उद्देश्य यही है कि हम नक्सलवाद इस विचार को समझने के साथ-साथ यह भी जानने की कोशिश करें कि इसका इतिहास क्या है, इसकी विभिन्न अवस्थाएं क्या हैं, स्टेजेस जिनमें नक्सलवाद आगे बढ़ा है, इसके पीछे के कारण क्या हैं, इसके प्रभाव क्या हैं, सरकार द्वारा किए गए प्रयास क्या हैं और इसका समाधान कैसे निकाला जाना चाहिए। तो इन सभी मुद्दों पर हम एक-एक करके चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम आइडिया ऑफ Naxalism पर बात करते हैं। ठीक, ये समझिए कि नक्सलवाद एक प्रकार का उग्रवाद है, एक प्रकार का वैचारिक संघर्ष है। उग्रवाद वैचारिक संघर्ष होता है जिसके साथ जब हिंसा जुड़ जाती है तो यह आतंकवाद हो जाता है, और जब इसे स्थानीय जनता का समर्थन मिल जाता है तो यह अलगाववाद हो जाता है। तो यदि कोई मुझसे कहे कि नक्सलवाद किस प्रकार का संकट है, तो मैं कहूँगा कि नक्सलवाद उग्रवाद भी है, आतंकवाद भी है, और उसके साथ वो एक अलगाववादी आंदोलन है जिसके केंद्र में हर अलगाववादी आंदोलन की तरह एक विचारधारा है, और वो विचारधारा है वर्ग संघर्ष की विचारधारा, the idea of class conflict. वही विचार जो मार्क्स ने दिया, जो लेनिन ने अपनाया, जो माओ त्से तुंग के अंतर्गत था, class conflict का विचार, जहां बुर्जुआ वर्ग सर्वहारा वर्ग के हितों का हनन करता है, जहां बुर्जुआ वर्ग सत्ता और संसाधन पर कब्जा करके सर्वहारा वर्ग के लिए शोषण और उत्पीड़न की परिस्थितियां पैदा करता है, तब सर्वहारा वर्ग एकजुट होकर बुर्जुआ वर्ग के खिलाफ हिंसात्मक क्रांति को करता है, और ये हिंसात्मक क्रांति ही एक अलगाववादी उग्रवादी आंदोलन है जिसे भारत में नक्सलवाद कहा गया। So idea of Naxalism relate to the idea of class conflict, ये कहा जा सकता है। अब यहीं से नक्सलवाद वामपंथ से जुड़ जाता है, लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी से जुड़ जाता है, और वो देखिए कैसे होगा। चूंकि नक्सलवाद की केंद्रीय विचारधारा वर्ग संघर्ष है, और वर्ग संघर्ष का विचार जो साम्यवादी विचार है, वर्ग संघर्ष का विचार जो मार्क्स, लेनिन और माओ का विचार है, उस विचार में वामपंथ या लेफ्ट विंग की आइडियोलॉजी दिखाई देती है।
इसीलिए भारत में भी जो लेफ्टिस्ट पार्टीज थीं, Communist Party of India, Communist Party मार्क्सवादी, उन दलों और उनसे संबंधित संगठनों ने इस नक्सलवाद का समर्थन किया। और इसीलिए जो अगली लाइन है वो फिर प्रश्न बनती है, नक्सलवाद को हमने वामपंथी उग्रवाद का नाम दिया। वामपंथी उग्रवाद अंग्रेजी में कहते हैं लेफ्ट विंग extremism, ये नाम यूज किया जाता है इसके लिए, लेफ्ट विंग extremism या वामपंथी उग्रवाद का हमने नाम दिया। तो कुल मिलाकर नक्श-, नक्सलवाद जो है वो वामपंथी विचारधारा पर आधारित, वर्ग संघर्ष विचारधारा पर आधारित सर्वहारा के का बुर्जुआ के खिलाफ क्या है, एक संघर्ष है। अब इस संघर्ष को भारत में मूर्त रूप कैसे प्राप्त हुआ, उस विचार को हम एक इतिहास में टटोलने की कोशिश करते हैं, जिसके बारे में बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी कहानियां आप तक पहुंचाई होंगी। मेरी जानकारी के अनुसार पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग क्षेत्र में जहां चाय बागान होते हैं, कुछ तालुके, कस्बे और गांव थे जिनके नाम थे नक्सल बाड़ी, खाड़ी बाड़ी, अमार बाड़ी, तुमार बाड़ी, फांसी देवा। तो सिर्फ एक गांव नहीं था नक्सल बाड़ी, उसके अलावा भी चार पांच गांव थे, जैसे मैंने कहा अमार बाड़ी, तुमार बाड़ी, खाड़ी बाड़ी, फांसी देवा, जहां चाय के बागानों में मजदूर खेती करते या क्या करते थे, मजदूरी करते थे प्लांटेशनर्स के अंतर्गत, और इसके अलावा बची हुई जमीन पर जो खुदकाश्त किसान होते हैं वो अपनी खेती करते थे। अब इस क्षेत्र में जमींदारों ने, बागान प्लांटेशनरों ने पुलिस प्रशासन के साथ मिलकर एक नेक्सस बना लिया। इसको बोलते हैं एक्सिस ऑफ एक्सप्लॉइटेशन, शोषण की धुरी। और ये लोग मजदूरों को कम मजदूरी देते थे, उन पर अत्याचार करते थे, ठीक, उनके बच्चों को चाइल्ड लेबर में डालते थे, उनकी महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार करते थे। और इसी प्रकार गांव के जो साहूकार महाजन थे वो किसानों की जमीन धीरे-धीरे कब्जाते हुए उन्हें भूमिहीन मजदूरों में बदलते जा रहे थे। तो अंततः चाय बागानों के मजदूर और भूमिहीन हो रहे किसानों ने शोषक वर्ग के खिलाफ एक हिंसात्मक विद्रोह कर दिया। यह विद्रोह चूंकि नक्सलबाड़ी क्षेत्र में उभरा, तो इस विद्रोह की भावना को, वाद का मतलब होता है भावना, तो नक्सलबाड़ी क्षेत्र में उभरी इस विद्रोह की भावना को नक्सलवाद कहा गया। इसके ट्रिगरिंग इवेंट के तौर पर, शुरुआत होने के तौर पर दो घटनाओं का उल्लेख किया जाता है। पहली घटना के अंतर्गत पुलिस वालों की मदद से प्लांटेशनर्स ने मजदूरों पर गोली चलवाई, जिससे कई मजदूरों की मृत्यु हुई।
इसका बदला लेने के लिए जंगल संथाल नामक एक आदिवासी युवक ने पुलिस इंस्पेक्टर की गोली मारकर हत्या कर दी। अब ये समझिए, ये सत्ता और व्यवस्था को खुली हिंसात्मक चुनौती है, यानी जंगल संथाल नक्सलवादियों का मंगल पांडे है। आप ये कह सकते हैं कि जिस, जैसे वो ट्रिगरिंग इफेक्ट था मंगल पांडे द्वारा विरोध में हत्या कर देना, यहाँ जंगल संथाल द्वारा पुलिस इंस्पेक्टर की हत्या कर दी गई। और इस घटना को नक्सलवाद की प्रारंभिक अभिव्यक्ति के तौर पर देखा गया। दूसरी घटना जो है उसमें विमलपाल नामक एक किसान था जिसकी जमीन साहूकारों ने छीन ली थी। वह अदालत जाकर कोर्ट से अपनी जमीन वापस पाने का आदेश लेकर आता है और वह आदेश लेकर जब वो साहूकार के पास जाता है तो साहूकार उसकी जमीन वापस देने से इनकार कर देता है, यानी अदालती आदेश की भी तालीम नहीं होती, पालना नहीं होती है। तब विमलपाल गांव वालों के साथ मिलकर साहूकार के घर पर हमला कर देता है और सभी गिरवी रखे हुए दस्तावेजों को जलाकर नष्ट कर देता है। ये एक दूसरी घटना है जहां पर शोषित वर्ग ने, वंचित वर्ग ने शोषक वर्ग के खिलाफ एक हिंसात्मक क्रांति की है। अब ये हिंसात्मक क्रांति सुनने में तो बहुत आकर्षक लग रही है, लेकिन ये सत्ता व्यवस्था के खिलाफ चूंकि हिंसात्मक चुनौती है, इसलिए लॉ एंड ऑर्डर को चैलेंज है और इसलिए ये एक तरीके के अपराध के तौर पर, विद्रोह के तौर पर देखी जाएगी। यहां से आगे नक्सलवादी आंदोलन मूल रूप से भूमि सुधार आंदोलन का रूप ले लेता है, लैंड रिफॉर्म मूवमेंट का रूप ले लेता है, जहां पर जो नक्सली हैं वो लैंडलेस लोगों की, भूमिहीन लोगों की लड़ाई को लड़ते हैं भूमिधरों के खिलाफ। और इसीलिए कहा जाता है नक्सलवाद वह आंदोलन है जो आर्थिक समानता के विचारधारा पर केंद्रित है, जो भूमिधरों के खिलाफ भूमिहीनों का हिंसात्मक संघर्ष है, जो भूमिधरों से भूमि को छीनकर भूमिहीनों में वितरित करना चाहता है ताकि आर्थिक संसाधनों का समानता से बंटवारा किया जा सके। और इसलिए अपने प्रारंभिक दौर में नक्सलवाद ठीक समाजवाद या साम्यवाद की विचारधारा से जुड़ा है, जिसके केंद्र में है न्याय, समानता और संसाधनों का समान वितरण। और इस प्रकार नक्सलवाद का इतिहास 1967 के आसपास जन्म लेता है और धीरे-धीरे आगे बढ़ता है। अब इस नक्सलवाद को आगे एक आंदोलन के रूप में खड़ा करने के लिए यह जरूरी था कि विचारधारा के साथ संगठन दिया जाए, नेतृत्व दिया जाए। मेरा हमेशा मानना है कि कोई भी बड़ा मूवमेंट, आंदोलन तीन चीजों के बिना खड़ा नहीं हो सकता।
पहली चीज जो आंदोलन को हमेशा चाहिए, आंदोलन का रक्त बीज होती है जिसके बिना आंदोलन मृत हो जाएगा, वो है विचारधारा। दूसरी चीज जन समर्थन, क्योंकि जब तक कैडर नहीं होगा आंदोलन की लड़ाई कौन लड़ेगा, और उसको लीड करने के लिए एक लीडरशिप, नेतृत्व। और तीसरी चीज चाहिए आपको संगठन या ऑर्गेनाइजेशन। अब नक्सलवाद को भी इन्हीं तीन चीजों की तलाश थी। विचारधारा वर्ग संघर्ष के तौर पर मिल चुकी थी, नेतृत्व और संगठन प्रदान करने के लिए अब कुछ लोग सामने आते हैं और जिसके अंतर्गत हम कुछ संगठनों और कुछ नेताओं का नाम देखते हैं जो मैं आपको एक एक करके बताता हूं। तो नक्सलवाद को प्रश्रय देने के लिए पश्चिम बंगाल में उस समय वामपंथी राजनीतिक संगठनों ने महती भूमिका निभाई, आगे बढ़कर कार्य किया, क्योंकि उनके राजनीतिक हितों के लिए, राजनीतिक भविष्य के लिए भी बहुत अच्छा था। वामपंथ को पहली बार जनाधार मिल रहा था नक्सलवादी आंदोलन से। तो सबसे पहले कन्हाई चटर्जी नामक व्यक्ति ने दक्षिण देश नाम का संगठन 1969 में बनाया। इसके बाद सीपीआई एम के अंतर्गत, यानी सीपीआई मार्क्सिस्ट पार्टी जो थी उसके अंतर्गत All India Coordination Committee for Communist Revolutionaries, All India Coordination Committee for Communist Revolutionary नामक एक प्रेशर ग्रुप बना, जिसका उद्देश्य था नक्सलियों का क्या करना, समर्थन करना या सहयोग करना। ये नक्सलियों के सहयोग के लिए उभरकर सामने आया। इसके आगे चलकर चारू मजूमदार नामक व्यक्ति ने, जो कि पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले के डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर के तौर पर सीपीआई के काम करते थे, सीपीआईएम के काम करते थे, चारू मजूमदार नामक व्यक्ति ने कानू सान्याल के साथ मिलकर एक संगठन बनाया जिसका नाम था सीपीआई माले। सीपीआई माले मतलब सीपीआई मार्क्सवादी लेनिनवादी। कानू सान्याल जो हैं वो चीन की रेवोल्यूशनरी पार्टी से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और चीनी माओत्से तुंग की विचारधारा से प्रेरित थे, जबकि चारू मजूमदार ने एक कार्य किया, उन्होंने किसानों मजदूरों की लड़ाई का समर्थन करते हुए आठ प्रपत्र जारी किए, जिन्हें कहते हैं तराई दस्तावेज। तराई दस्तावेज के अंतर्गत उन्होंने किसानों मजदूरों की लड़ाई को गरीबों कमजोरों की लड़ाई कहा, इसे वर्ग संघर्ष की लड़ाई कहा और इसे जस्टिफाई या सही साबित करने की कोशिश की। और इन्हीं दस्तावेजों को, तराई दस्तावेजों के आर्टिकल्स को ही हम नक्सलियों का एनसाइक्लोपीडिया, नक्सलियों की भगवत गीता कहते हैं या नक्सली साहित्य का स्रोत कहते हैं। आज भी हम समय-समय पर सुनते हैं कि नक्सल लिटरेचर पाया गया, नक्सल लिटरेचर पकड़ाया, तो ये जो जितनी भी बातें की जाती हैं वो इसी संदर्भ में।
नक्सल लिटरेचर से जुड़ी। और इसी आधार पर यह कहा जाता है कि चारू मजूमदार, कानू सान्याल जैसे नेता ये नक्सलवाद के पिता प्रारंभकर्ता के तौर पर जाने जाते हैं। अब इस तरीके से यदि आप देखें तो सीपीआई एम का परोक्ष समर्थन है। सीपीआई एम के अंतर्गत ये कम्युनिस्ट रेवोल्यूशनरी जो है वो उनको सपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा दक्षिण देश संगठन अलग से काम कर रहा है, यानी बहुत सारे संगठन नक्सलियों के सहयोग के लिए, समर्थन के लिए साथ में है। और मैंने कहा कि किसी भी बड़े आंदोलन को, क्रांति को शुरू करने के लिए आपको विचारधारा चाहिए, संगठन चाहिए और नेतृत्व चाहिए। और जब ये तीनों चीजें मिल गईं तो नक्सलवाद की गाड़ी चल पड़ी। और इसी के बाद नक्सलवाद का इतिहास अब हमको अलग-अलग अवस्थाओं में या अलग-अलग चरणों में नजर आएगा, जिनको हम एक-एक करके देखते हैं। तो नक्सलवाद के उदय के बाद अब नक्सलवाद का विकास 1970 से 2020 तक, एग्जैक्टली 50 साल हमारे पास हैं, अलग-अलग उतार चढ़ाव के चरणों से गुजरता है। कभी नक्सलवाद भारत की आंतरिक सुरक्षा को सबसे बड़ी चुनौती बनता हुआ दिखता है, जैसे 2004 से 2012 के दौर में ये देखा गया कि नक्सलवाद भारत की आंतरिक सुरक्षा के लिए सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि सारे नक्सली संगठन एकजुट हो चुके हैं। और इस दौर में हमारे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को ये कहना भी पड़ा कि भारत की आंतरिक सुरक्षा को सबसे बड़ा संकट नक्सलवाद से है। जब नरेंद्र मोदी जी सत्ता में आए तो उन्होंने भी इस बात को एक्सेप्ट किया और यहाँ तक कि उन्होंने अपने नोटबंदी के निर्णय को नक्सलवाद और आतंकवाद के वित्त स्रोतों को रोकने के कार्य के तौर पर ही बताया था। तो हमको ये देखना पड़ेगा कि भारत सरकार तो नक्सलवाद को के 50 सालों को कुछ चरणों में नहीं बांटती, लेकिन हम अपनी समझ से, अपनी बुद्धिमत्ता से इसे चरणों में बांटने का प्रयास करते हैं। मैं आपको पहले जाहिर कर दूं कि इस तरीके का विभाजन ना तो एकेडमिक स्तर पर किया गया है ना सरकारी स्तर पर, सिर्फ आपकी समझ बढ़ाने के लिए मैं व्यक्तिगत तौर पर यह विभाजन आपको कर कर दे रहा हूं कि भारत में नक्सलवाद का विकास या विकास की अवस्थाएं अलग-अलग चरणों में देखी जा सकती हैं और इन चरणों को मैं एक ग्राफ के माध्यम से आपको बताना चाहूंगा। यदि ये 1967 का दौर है तो 1967 से 1970 का दौर, फिर 1970 से 1980 का दौर, इसके आगे जाएं तो 1980 से 1990s का दौर, फिर 1990s से 2004 का दौर, फिर 2004 से आगे जाएं यदि हम तो 2012 का दौर, और फिर 2012 से 2020 का दौर। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो हम नक्सलवाद को विकास की छह अवस्थाओं में बांटकर देख सकते हैं। इन अवस्थाओं के नाम मैं आपको बता रहा हूं, ये नाम भी हम स्वयं दे रहे हैं और उससे इनकी भावना आपको समझ में आएगी। पहला है उदय का दौर, दूसरा है पतन का दौर, तीसरा है पुनरुत्थान का दौर, चौथा है उतार चढ़ाव का दौर, अप्स एंड डाउन्स, पांचवा है ठीक चरमोत्कर्ष, एक्सलेंस, ठीक, और पांचवा हम आशावादी होकर लिखते हैं अंतिम पतन, लास्ट डिक्लाइन। तो इस कहानी को समझने की कोशिश करते हैं और इस कहानी में आपको इसके कारण, प्रभाव, प्रक्रिया सब समझ में आएगी। पहला दौर जिसे मैंने नक्सलवाद के उदय का दौर कहा है, इस उदय के पीछे हमने एक कहानी आपको बताई कि कैसे पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में वंचितों का शोषण हो रहा है, भूमिहीनों पर अत्याचार हो रहे हैं, किसान मजदूरों की लड़ाई हो रही है, कम्युनिस्ट पार्टी का इनको सहयोग मिल रहा है, तो वर्ग संघर्ष की विचारधारा आ रही है, संगठन आ रहा है और नेतृत्व आ रहा है, जिसके कारण सड़सठ से सत्तर के बीच नक्सलवाद बंगाल क्षेत्र में और उसके आसपास के क्षेत्रों में प्रसारित हो रहा है। लेकिन सत्तर के दौरान ही, 69-70 के दौरान ही इंदिरा गांधी सरकार द्वारा नक्सलवाद पर सैन्य कार्यवाही कर दी जाती है। कारण ये था कि इस समय हम बांग्लादेश युद्ध की स्थिति में हैं और बांग्लादेश युद्ध के कारण बाहरी मोर्चे पर हमारे पास संकट है और इस समय में हमारी सरकार ये नहीं चाहती कि बाहरी मोर्चे की लड़ाई और आंतरिक मोर्चे की लड़ाई, दो मोर्चों पर उनको लड़ाई लड़ने पड़े। तो इसीलिए जो बांग्लादेश सेना जाती है उस सेना का एक हिस्से से कहा जाता है कि आप नक्सलवादियों के खिलाफ भी सैन्य कार्यवाही कीजिए और इसी क्रम में नक्सलवादियों पर सैन्य कार्यवाही होती है और नक्सलवादी आंदोलन अपनी शुरुआत में ही समाप्त होने की स्थिति में आ जाता है। 1972 में चारू मजुमदार की भी मृत्यु हो जाती है। तो अब दिक्कत यह है कि संगठन नेस्तनाबूद हो चुका है, नेतृत्व कमजोर हो चुका है, सिर्फ जिंदा है तो एक चीज, और वो क्या है? विचारधारा। तो दूसरा दौर में सैन्य कार्यवाही के चलते नक्सलवाद का पतन दिखाई देता है, लेकिन इस पतन का हम लाभ नहीं उठा पाते क्योंकि हम नक्सलवाद पर अंतिम के कील नहीं ठोक पाते हैं और इसकी विचारधारा, जो वंचना की विचारधारा है, वो जो विरोध की विचारधारा है, जो शोषण और अत्याचार के खिलाफ है, वो लगातार पनपती रहती है। और इसी नक्सलवादी असंतोष को सत्तर के दशक में गरीबी, बेरोजगारी, आपातकाल का के अत्याचार, इन सबसे बल मिलता है और विचारधारा धीरे धीरे मजबूत होती जाती है। अब इस विचारधारा को फिर से संगठन और नेतृत्व चाहिए और फिर से संगठन और नेतृत्व मिलता है उसको 1980 में। 1980 में कोंडापल्ली सीतारमैया, ये नाम याद रखिएगा, एक नेता का नाम है। तो 1980 में कोंडापल्ली सीतारमैया जो हैं वो सीपीआई माले से अलग हो जाते हैं। माले मतलब मार्क्सवादी लेनिनवादी जो थी कोऑर्डिनेशन कमेटी, तो सीपीआई माले से अलग होकर Kondapalli Sitaramayya people's war group नाम का संगठन बनाते हैं, पीडब्ल्यूजी। और पीपल्स वॉर ग्रुप जो है वो आंध्र प्रदेश के करीमनगर जिले को, आंध्र प्रदेश के कौन से जिले को, करीमनगर जिले को अपना केंद्र बनाकर नक्सली गतिविधियों को ईस्ट इंडिया से सेंट्रल इंडिया की तरफ शिफ्ट करती है, जहां पर करीमनगर से लगा हुआ इस समय जो आंध्र प्रदेश का है, छत्तीसगढ़ का इलाका है, उड़ीसा का इलाका है, महाराष्ट्र का इलाका है, मतलब मल्टी स्टेट बाउंड्री का इलाका है। और इस इलाके में नक्सली अब अपनी गतिविधियों को प्रसारित करने का प्रयास करते हैं। अब नक्सलियों को प्रश्रय देने के लिए, अब नक्सलियों को ताकतवर बनाने के लिए 80 के दौर की कुछ परिस्थितियां भी सहायक सिद्ध होती हैं। जैसे 80 के दौर में ही आप ये देखते हैं कि भारत में ये जो बड़े राज्य हैं उनके अंतर्गत राज्य पुनर्गठन के आंदोलन दिख रहे हैं। जैसे छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ पुनर्निर्माण का आंदोलन चल रहा है। महाराष्ट्र का जो विदर्भा वाला पिछड़ा क्षेत्र है वहां नाराजगी दिखाई दे रही है, वहां अलग राज्य की बात चल रही है। आंध्र प्रदेश में तेलंगाना की बात चल रही है। तो अब आपको ये समझना होगा कि ये जो इंडिया का ये जो सेंट्रल इलाका है, जहां यहां एपी है, यहां उड़ीसा है, ये छत्तीसगढ़ है, ये महाराष्ट्र है और ये एमपी है, इस इलाके में जो कि नीचे पे हम देखें तो ऐसे बस्तर के चारों तरफ का इलाका है, ये महाराष्ट्र है, ये आंध्र प्रदेश है, ये उड़ीसा है। इस इलाके में नक्सलवाद का विस्तार दिख रहा है। सेंट्रल पॉइंट जो है वो करीमनगर है, ठीक है। और इस विस्तार को समझाया जाता है एक सिद्धांत से जिसका नाम है त्रिसंगम सिद्धांत।
ठीक, ट्रिपल जंक्शन थ्योरी कह लीजिए आप। त्रिसंगम सिद्धांत कहता है कि वे क्षेत्र जो बहुराज्यीय सीमाओं से जुड़े हुए हैं, इंटर स्टेट बाउंड्रीज, भौगोलिक रूप से जटिल हैं, जहां जंगल हैं, जहां नदियां हैं, जहां ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, और डेमोग्राफिकली यानी जनांकिकीय रूप से जहां सरल आदिवासी रहते हैं। मैं फिर से कह रहा हूं तीन बातें, इंटर स्टेट बाउंड्रीज हैं, सीमाएं, दुर्गम भूगोल है, जंगल हैं, पहाड़ हैं, और सरल आदिवासी निवास करते हैं, वो नक्सलवाद की उर्वर जमीन है और वहां नक्सलवाद फैलाना सबसे आसान है। और इसी त्रिसंगम सिद्धांत को आगे ले जाते हुए इस दौर में नक्सलवाद सेंट्रल इंडिया में फैलने लगता है, प्रसारित होने लगता है, यानी उसका विस्तार ईस्ट जो बंगाल वाला इलाका था वहां से आगे चलकर यहां पर दक्षिण की ओर प्रसारित होता है। लेकिन अभी समझने की बात यह है कि वो नक्सलवाद जो अभी यहां पर था अब यहां फैल रहा है, लेकिन इसके ऊपर जाने के लिए जरूरी है कि जो बिहार वाला इलाका है, उस समय झारखंड बिहार, ये यहां से आगे जाए तब इसका विस्तार होगा। और इसी क्रम में बिहार में एटीज के उत्तरार्ध में जातीय संघर्ष काम आता है। बिहार के उत्तरी हिस्से में इस समय ऊंची और निचली जातियों के बीच एक लड़ाई चल रही है, जहां पर राजपूत रणबीर सेना बनाकर, राजपूत मतलब भूमिहार वर्ग है, रणबीर सेना बनाकर दलितों के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं। तो दलितों को नेपाल के माओवादियों का समर्थन है और संस्था का नाम है एमसीसी, माओइस्ट कम्युनिस्ट सेंटर। और इस दौरान गांव के गांव गोलियों से भून दिए जाते हैं जातिगत लड़ाई में। नक्सलियों को यहां पर अपने पैर जमाने का मौका दिखता है और नक्सली अपने आप को जोड़ देते हैं दलितों की लड़ाई से। वो एमसीसी का समर्थन, एमसीसी माओवादी कम्युनिस्ट सेंटर वैसे भी वामपंथी विचारधारा थी, तो एमसीसी सपोर्ट में आ जाता है किनके, दलितों के, और रणबीर सेना के खिलाफ यानी बुर्जुआ के खिलाफ लड़ाई लड़ने लगता है। हालांकि कुछ लोग नक्सलवादी नेता इसका विरोध भी करते हैं और उनका ये कहना था कि नक्सलवाद एक आर्थिक संघर्ष है और हम वामपंथी विचारधारा के लोग धर्म, जाति, भाषा जैसे मामलों से जुड़ना नहीं चाहते। लेकिन दूसरा वर्ग ये समझाता है कि ये बेसिकली पीड़ितों की, शोषकों की, पीड़कों और शोषकों के खिलाफ लड़ाई है और इसलिए इस लड़ाई को भी जोड़ा जाना चाहिए। और जैसे ही बिहार की लड़ाई जुड़ जाती है तभी लाल गलियारे का सपना साकार होते दिखने लगता है। एक शब्द पैदा होता है जिसका नाम है रेड कॉरिडोर।
लाल गलियारा। अब देखिए रेड कॉरिडोर शब्द क्या है। लाल गलियारा सरल शब्दों में नक्सल प्रभावित क्षेत्र है। लाल गलियारे का मतलब होता है वो क्षेत्र जहाँ नक्सली घटनाएँ या नक्सलियों का प्रभाव दिखाई देता है। और इस लाल गलियारे को उत्तर से दक्षिण दर्शाने के दो तरीके बताए जाते हैं। एक, ये नेपाल से आंध्र प्रदेश तक फैला हुआ है लाल गलियारा, लेकिन नेपाल में कौन सा मंदिर है? पशुपति। और आंध्र प्रदेश में क्या है? तिरुपति। तो ये कहा जाता है कि लाल गलियारे का विस्तार पशुपति से तिरुपति तक दिखाई देता है। और वो नक्सलवाद जो दो चार राज्यों की परिघटना थी, अब लगभग भारत के दस राज्यों से 1980s के अंत में जुड़ने लगता है। इसी दौर में आरक्षण विरोधी आंदोलन या आरक्षण की जो लड़ाई है वो भी नक्सलवाद को फलने फूलने का मौका देती है। इसी दौर में राम जन्मभूमि की जो लड़ाई है वो भी नक्सलवाद को फलने फूलने का मौका देती है। कुल मिलाकर स्थितियाँ ये बनती हैं कि 1990 आते आते नक्सलवाद भारत में एक बड़ी चुनौती या समस्या के रूप में स्थापित हो चुका है और इसलिए तीसरे चरण को हमने कहा है रिवाइवल का दौर, नक्सलवाद के पुनरुत्थान का दौर। अब चौथा चरण जो 1990 के बाद है, इस चरण में नक्सलवाद चढ़ भी रहा है और उतर भी रहा है। अब ये बड़ी अजीब अजीब बात है कि नक्सलवाद में दोनों बातें कैसी हो सकती हैं। बिल्कुल संभव है। संभव इस ढंग से है कि इस दौर में कुछ कारक ऐसे हैं जो नक्सलवाद को बढ़ावा दे रहे हैं या जो नक्सलवाद को आगे ले जाने का प्रयास कर रहे हैं, और इन कारकों में शामिल हैं एलपीजी जन्य विषमता और असंतोष, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन का आना, औद्योगिकरण से ग्रामीण अर्थव्यवस्था का पतन, अकुशल श्रमिकों की बढ़ती बेरोजगारी, आदिवासी क्षेत्रों में जल जंगल जमीन को छीना जाना, बाहरी लोगों द्वारा आदिवासी क्षेत्रों में जाकर उद्योग लगाया जाना, विकास कार्यों के नाम पर, इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स के नाम पर, सड़क बिजली संचार के नाम पर, ठीक, वनों का दोहन, निर्वनीकरण, आदिवासियों का विस्थापन, रूरल अर्बन माइग्रेशन, ये सारी घटनाएँ जो 90 में हम वैश्वीकरण के दुष्प्रभावों के अंतर्गत देखते हैं, वो बेसिकली वंचितों के लिए दुख पैदा करने वाली हैं और ये सारी घटनाएँ नक्सलवाद को ताकतवर बनाने के लिए मदद करेंगी।
इसके अलावा चूंकि ग्लोबलाइजेशन आ चुका है तो अब नक्सलवाद आंतरिक संकट नहीं रहा। देश के बाहर के दुश्मन भी, चाहे वो नेपाल चीन से माओवादी हों, चाहे वो नीचे लिट्टे के आतंकवादी हों, चाहे वो कश्मीर के आतंकवादी हों, वो नक्सलियों के साथ गठजोड़ करते दिख रहे हैं। तो एक तरफ तो एलपीजी जन्य नाराजगी है और दूसरी तरफ बाह्य समर्थन है, जिसके कारण नक्सलवाद मजबूत होता दिख रहा है। लेकिन इसी दौर में नक्सलवाद के पतन के भी कारण हैं। जैसे नब्बे की शुरुआत में आंध्र प्रदेश में रेड्डी नामक मुख्यमंत्री होंगे और ये मुख्यमंत्री एक ऑपरेशन चलाएंगे जिसका नाम है ऑपरेशन ग्रेहाउंड। वास्तव में ग्रेहाउंड जो है एक विशेष दस्ता होता है नक्सलियों से लड़ने के लिए, जो 19 आप क्या कहेंगे 89 के दौरान आंध्र प्रदेश के एक आईपीएस के एस व्यास ने बनाया था। और इस दस्ते को की तुलना आप कर सकते हैं जैसे हमारे एसपीजी होते हैं, यानी विशेष कार्य के लिए। तो नक्सल घटनाओं से लड़ने के लिए तैयार विशेष दस्ता, जिसके पास फिजिकल ट्रेनिंग है, जिसके पास मॉडर्न इक्विपमेंट्स हैं, जिसके पास मॉडर्न टेक्नोलॉजीज हैं, जिनके पास इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन है, जिनके पास इफेक्टिव इंटेलिजेंस है, इन सब को कहा जाता है ग्रेहाउंड फोर्सेस। और ये ग्रेहाउंड फोर्सेस जो हैं ये पड़ोसी महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के, उस समय छत्तीसगढ़ नहीं मध्य प्रदेश था, तो मध्य प्रदेश की सरकारों के साथ कोऑर्डिनेशन करके इस करीमनगर क्षेत्र में जो हमने बताया है नक्सली के खिलाफ एक अभियान चलाते हैं जिसको ऑपरेशन ग्रेहाउंड कहते हैं, जिसके तहत नक्सलियों का वहां से सफाया हो जाता है। लेकिन नक्सली जब करीमनगर से हटते हैं तो यहां से हटकर वो एक नई जगह अपना स्थान बना लेते हैं और वो है जगदलपुर बस्तर। तो अब उनको नया सेंटर मिल गया है। अब जगदलपुर बस्तर से उनको अभी हटाया गया तो उन्होंने एक नया सेंटर बना दिया गोंदिया बालाघाट। तो नक्सलियों पर जब जब ऑपरेशन होते हैं वो फिर से नई जगह पर जाते हैं। पर आप ध्यान दीजिएगा, चाहे करीमनगर हो, चाहे जगदलपुर हो, या अभी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित गोंदिया बालाघाट रीजन हो, जो सतपुड़ा पहाड़ी वाला इलाका है, ये फिर वही है त्रिसंगम सिद्धांत, इंटर स्टेट बाउंड्रीज, घने जंगल, ऊंचे पहाड़, सरल आदिवासी। तो अभी जो कान्हा नेशनल पार्क का रीजन है बालाघाट वाला, वहां पर आपको नक्सलियों का नया केंद्र बनता दिखाई दे रहा है, क्योंकि जगदलपुर में ऑपरेशन ग्रीन हंट और उसके बाद इस समय ऑपरेशन प्रहार वन टू थ्री फोर के माध्यम से नक्सलियों को यहां से हटाया गया है या समाप्त किया गया है। तो मैं ये कह रहा हूं कि नब्बे की शुरुआत में रेड्डी के नेतृत्व में आंध्र प्रदेश से इनको हटाया जाएगा, इसलिए नक्सलियों का पतन होगा। और नक्सलियों के पतन में जो दूसरा महत्वपूर्ण कारण माना जाएगा वो होगा कि नब्बे के दशक में नक्सलियों के पास कमाई के बहुत सारे मौके बनेंगे। उद्योगपति इन एरियाज में उद्योग लगाने जाएंगे, खनिज खनन के, के कार्य होंगे, वनों के उत्पाद और वनोपज लेने के कार्य होंगे। अब नक्सली माइनिंग माफिया के साथ जुड़कर, फॉरेस्ट माफिया के साथ जुड़कर, इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ जुड़कर, इन सबसे रॉयल्टी की या हफ्ते की मांग कर सकते हैं। तो अब नक्सली अपनी विचारधारा से भटक कर कहीं ना कहीं आर्थिक लाभ लेने के लिए आकर्षित होंगे। तो नक्सलियों के बीच पहला संसाधनों के बंटवारे की लड़ाई छिड़ेगी, दूसरा नेतृत्व का संघर्ष छिड़ेगा, संगठनों के बीच आपसी प्रतिद्वंदिता बढ़ेगी। और 90 के अंत में यदि इसको हमने टैकल कर लिया होता तो इसी दौर में नक्सलवाद समाप्त हो जाता। लेकिन विडंबना देखिए कि जब नक्सली आंध्र प्रदेश के करीमनगर से बस्तर के जगदलपुर में अपना केंद्र बनाने में व्यस्त हैं, तो भोपाल में उस समय का मध्य प्रदेश था छत्तीसगढ़, बस्तर की अनदेखी करते हुए तात्कालिक शासक चैन की नींद सो रहे हैं। दिग्विजय सिंह का शासन था उस समय। इसी प्रकार 90 के अंत में जब नक्सली आपसी संघर्ष में व्यस्त हैं, तब तात्कालिक भारत सरकार, वाजपेयी जी की सरकार थी, वो इंडिया शाइनिंग में व्यस्त है या मस्त है। और इसलिए नक्सलियों के ने हमको मौके दिए, अपनी कमजोरियाँ दिखाई, लेकिन हमारी दिक्कत ये रही कि हम समय-समय पर उनकी कमजोर स्थिति का लाभ उठाने में असफल रहे। अंततः नक्सली अपनी कमजोरियों से सीखते हैं और नक्सलियों के नेता 2004 में एक महासम्मेलन का आयोजन करते हैं बस्तर क्षेत्र में, और उस महासम्मेलन में सभी नक्सली संगठन और नेताओं के बीच आपसी में समझौता होता है। सारे संगठन एमसीसी हो, पीडब्ल्यूजी हो, सीपीआई माले हो, ये सब अपना विलय एक नए संगठन में कर देते हैं और उस नए संगठन का नाम था सीपीआई माओइस्ट। याद रखिए, इस समय भारत में नक्सलवाद के लिए जो एकमात्र संगठन प्रभावी रूप से काम कर रहा है उसका नाम सीपीआई माओइस्ट ही है, और उसी के कैडर तले, उसी के पद सोपान में और उसी के नियंत्रण निर्देशन में भारत में सारी नक्सली गतिविधियाँ संचालित की जाती हैं। जो भी संगठन भारत के राष्ट्रीय हितों के लिए हानिकारक है या भारत की सुरक्षा के लिए हानिकारक है, उसे प्रतिबंधित करने का अधिकार भारत सरकार को है एक कानून के तहत जिसका नाम है prevention of unlawful activity act 1967, गैर कानूनी गतिविधियाँ निवारक कानून 1967। इसी कानून के तहत सिमी को बैन किया गया है। इसी कानून के तहत सीपीआई माओइस्ट को भी हमारे यहाँ प्रतिबंधित संगठन के रूप में देखा जाता है और इसीलिए उससे संबंध गतिविधियाँ और उससे संबंध लोगों पर prevention of unlawful activity act के तहत कार्यवाही की जा सकती है। तो कहानी यह है कि 2004 आते आते नक्सली अब फिर से मजबूत स्थिति में आ गए हैं और 2004 के बाद आप ये कहते हैं उर्दू भाषा में नक्सली अपने जलाल पर दिखते हैं, और जलाल पर दिखने का मतलब है अब नक्सलियों का मनोबल चरम पर है।
अब नक्सलियों के संसाधन चरम पर हैं। अब नक्सली सिर्फ सैन्य, अर्धसैन्य बलों और पुलिस वालों पर नहीं, आम नागरिकों पर भी हमले कर रहे हैं। अब नक्सली राजनेताओं पर भी हमले कर रहे हैं। अब नक्सली भारत विरोधी ताकतों के साथ मिलकर षड्यंत्र कर रहे हैं। अब नक्सलियों के लिंक लिट्टे से लेकर आईएसआईएस तक या कश्मीर के आतंकी संगठनों तक दिख रही है। अब नक्सली व्यवस्थित भर्ती अभियान चला रहे हैं। ठीक, अब नक्सली विशिष्ट रणनीति के तहत आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब कुल मिलाकर ये वो दौर है 2004 से लेकर 2012 तक का, जब नक्सली विचारधारा के स्तर पर, संगठन के स्तर पर, संसाधनों के स्तर पर, जनाधार के स्तर पर, कैडर के स्तर पर मजबूत नजर आ रहे हैं। और इसी मजबूती का प्रभाव हम देखते हैं कि भारत में सबसे ज्यादा बड़ी घटनाएं, नरसंहार की घटनाएं, सैन्य बलों पर हमलों की जो घटनाएं हैं, वो इसी दौर में दिखती हैं। जिन घटनाओं के तहत बहुत सारे उदाहरण मिलते हैं। सबसे उल्लेखनीय उदाहरण दरभा घाटी का उदाहरण है, जहां पर छत्तीसगढ़ में, ठीक, दरभा घाटी क्षेत्र में राजनेताओं के काफिले पर हमले करके महेंद्र कर्मा, विद्याचरण शुक्ल जैसे बड़े नेताओं की हत्या की जाती है। इसके अलावा दंतेवाड़ा है, सुकमा है, महाराष्ट्र में गढ़चिरौली है, इन जगहों पर भी सौ-सौ लोगों को एम्बुश में फांस कर लैंडमाइंस के माध्यम से या पुलिस थानों पर हमला करके मारने की घटनाएं इस दौर में दिखती हैं। पुलिस थानों पर हमले, शस्त्रागारों पर हमले या फिर नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में बैनर लगाकर प्रवेश पर रोक लगा देना सरकारी कर्मचारियों के, सैन्य बलों की, जन सरकारों की स्थापना करना, गांवों में जाकर जन अदालतें लगाना, ये सारे कार्य इस दौर में नक्सली करते दिखते हैं। इसलिए मैंने इस दौर को चरमोत्कर्ष का दौर कहा है। तो 2004 से 2012 का दौर नक्सलवाद में वो दौर है जब नक्सलवाद भारत के 18 राज्यों के अंतर्गत लगभग 218 जिलों, 460 पुलिस स्टेशंस या पुलिस थानों या पुलिस स्टेशनों तक अपना विस्तार दिखा रहा है। ये वो भी दौर है जब नक्सलियों का ये जो रेड कॉरिडोर है, जिसको हमने लाल गलियारा नाम दिया है, ये लाल गलियारा अपना विस्तार अभी तक नक्सलवाद वेस्ट में, वो ईस्ट में और सेंट्रल इंडिया में है, अब वो वेस्ट में अपना प्रसार करेगा और वेस्ट में प्रसार करते हुए एक गोल्डन कॉरिडोर, यहां रेड कॉरिडोर है, यहां पर एक गोल्डन कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। ये गोल्डन कॉरिडोर राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश और गुजरात की आदिवासियों की एक बेल्ट है जहां मुख्य तौर पर भील जनजाति का प्रभुत्व है। तो यहां पर भी नक्सलवादियों का प्रभुत्व दिखेगा, जिसे हम कौन से कॉरिडोर के नाम से जानेंगे? Golden corridor. तो नक्सलवाद से जुड़ा एक जो है वो आपका रेड कॉरिडोर है, जो मेन कॉरिडोर है। इसके अलावा इसका वेस्टर्न एक्सटेंशन गोल्डन कॉरिडोर के नाम से भी जाना जाता है। तो कुल मिलाकर चौथे दौर में नक्सलियों का मनोबल अपने शीर्ष पर है और यही सरकार को चिंतित करने के लिए, परेशान करने के लिए पर्याप्त है कि भाई नक्सली अब भारत की सुरक्षा की बड़ी चुनौती है और उनके खिलाफ एक अंतिम निर्णायक लड़ाई लड़ने की जरूरत है। और यही अंतिम निर्णायक लड़ाई 2012 के बाद से शुरू होगी। यही अंतिम निर्णायक लड़ाई जो हमने कहा है ये 2012 के बाद से शुरू होगी। इस लड़ाई की शुरुआत यूपीए टू की गवर्नमेंट मनमोहन सिंह के नेतृत्व में करेगी और इस लड़ाई को आगे ले जाने का कार्य फिर मोदी गवर्नमेंट के अंतर्गत किया जाएगा, जिसमें राजनाथ सिंह के प्रारंभिक प्रयास बहुत प्रभावी होंगे और वर्तमान में अमित शाह जी के प्रयास हैं। इन प्रयासों को हम अलग-अलग हिस्सों में बांटकर देख सकते हैं, जिसके अंतर्गत सुरक्षात्मक प्रयास हैं, विकासात्मक प्रयास हैं, संवैधानिक प्रयास हैं, राजनीतिक प्रयास हैं, प्रशासनिक प्रयास हैं, हर दिशा में अलग-अलग प्रयास किए गए हैं, तो उनको हम प्रयासों के अंतर्गत बताएंगे। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि चरमोत्कर्ष के दौर को समझना है तो इसे आप नक्सलवाद के कारणों में बताइए, और पतन के दौर को समझना है तो इसको आप प्रयासों में बताइए। और जब आप कारण और प्रयास बता देंगे तो अंतिम स्थिति में जो आपको एक्सप्लेन करना होगा वो होगा समाधान। ठीक है, तो अब हम नक्सलवाद के कारणों को, हमने विकास की अवस्थाएं देख ली, तो इन अवस्थाओं में अलग-अलग समय पर अलग-अलग कारण थे, लेकिन हम कारणों को ओवरऑल पर्सपेक्टिव में समझने की कोशिश करते हैं कि वो कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो नक्सलवाद को उत्पन्न करने या नक्सलवाद की परिस्थितियों को जन्म देने के लिए उत्तरदायी मानी जा सकती हैं। ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिनके कारण नक्सलवाद वर्तमान में दिखाई देता है।
तो नक्सलवाद के कारणों को यदि हम समझना चाहें तो दो तरीकों से इनको समझा जा सकता है। एक, हमारी सीमाएँ, यानी नक्सलवाद इसलिए बढ़ा क्योंकि हमारी कुछ गलतियाँ थी, और दूसरा, नक्सलियों की योग्यताएँ या उनकी क्षमताएँ, मतलब हम में कुछ कमी थी और उनमें कुछ अच्छाई थी, तभी तो वो सफल हो गए। यदि हम हमारी या सरकार की सीमाओं की बात करें या हमारे साथ जो सीमाएँ रह गईं, तो उन सीमाओं में फिर कारणों को आप एक के अंतर्गत अभिव्यक्त कर सकते हैं। भौगोलिक सीमाएँ हो सकती हैं, जिसके अंतर्गत हमने बताया कि नक्सली ऐसे क्षेत्रों का चयन करते हैं जो त्रिसंगम बिंदु को अपनाते हों, जिसके कारण नक्सली प्रसार करना बहुत आसान होता है, और नक्सलियों द्वारा लड़ाई गई, की गई गुरिल्ला वॉर इन भौगोलिक कारणों से ही संभव है। दूसरा, राजनीतिक कारणों में यह माना जाता है कि नक्सलियों को गाहे बगाहे राजनेताओं का समर्थन अलग-अलग तरीकों से मिलता रहा है। आपने नाम सुना होगा केपीएस गिल, जो पंजाब में आतंकवाद को समाप्त करने के लिए जिम्मेदार हैं, उन्हें छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद ऑपरेशंस के खिलाफ सलाहकार नियुक्त किया गया। लेकिन जब उन्होंने अपना पद छोड़ा तो उन्होंने ये कहा कि मुझसे ये कहा गया कि आपको बहुत सक्रिय भूमिका निभाने की आवश्यकता नहीं है। अब किसने कहा, क्यों कहा, सही कहा, गलत कहा, लेकिन ये संदेह तो पैदा होते ही है कि क्या वास्तव में सरकारों की, विशेषकर राज्य सरकारों की मंशा नक्सलवाद को समाप्त करने की रही है, या फिर चुनावी या वोट बैंक की राजनीति के चलते नक्सलियों या नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में जो दबंग हैं उनके साथ उनका एक गठजोड़ भी दिखाई देता है, और ऐसे गठजोड़ के कई उदाहरण भी सामने आए हैं। इसे बड़े कारण के तौर पर नक्सली, नक्सलवाद के माना जा सकता है। प्रशासनिक संदर्भ में प्रशासनिक शून्यता एक बहुत बड़ा कारण है। आज भी कई ऐसे क्षेत्र हैं नक्सलियों के नियंत्रण में जहां पर मूलभूत सुविधाओं की बात तो आप छोड़ दीजिए, पहुंच भी संभव नहीं है। तो सड़क, बिजली, संचार, स्कूल, अस्पताल, सरकारी अधिकारी, सरकारी कार्यालय, इन सब से बहुत दूर वो एडमिनिस्ट्रेटिव वैक्यूम के दौर में जी रहे हैं और बेसिक एमिनिटीज़ के लिए परेशान हैं। तो निश्चित तौर पर ये प्रशासनिक वंचना या हीनता भी नक्सलवाद को जन्म देगी। नक्सलवादियों को जो सबसे बड़ी चिंता सताती है वो है उन पर सांस्कृतिक आक्रमण। बाहरी लोग जो नक्सली क्षेत्रों में जाकर विकास कार्यों पर कर, कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, वहाँ बाजारों का निर्माण हो रहा है, वहाँ उद्योगों का निर्माण हो रहा है, इन सब कारणों से नक्सली नाराज, नक्सली जो हैं वो नाराज आदिवासियों को अपने साथ ले लेते हैं और सांस्कृतिक अस्मिता के नाम पर नक्सलवादी सक्रिय हो जाते हैं।
एक और संकट जल जंगल जमीन का संकट माना जाता है। 1980s में फॉरेस्ट कानून बनाकर इनके वन अधिकारों को छीने जाने की बात है। हालांकि बाद में ये अधिकार पुनः सुनिश्चित किए गए, लेकिन वन अधिकारों को छीना जाना, उनकी आजीविका को छीना जाना, पर्यावरण कानूनों को कठोर किया जाना, वन कानूनों को कठोर किया जाना, इससे आदिवासियों के लिए रोजी रोटी का संकट पैदा हो गया और ये भी नक्सलवाद के से जुड़ने का एक कारण बना। आर्थिक विषमता एक बहुत बड़ा कारण है, जहां किसान, मजदूर, छोटे व्यापारी या ऐसे लोग, हथ हथकरघा हस्तशिल्प से जुड़े लोग, छोटे ग्रामीण शिल्पकार जो हैं, जब औद्योगिकरण ने, नगरीकरण ने, वैश्वीकरण ने उनके रोजगार छीन लिए तो वे भी नक्सलियों से जुड़ गए, कुछ स्पीड मनी के चक्कर में, कुछ बेरोजगारी दूर करने के लिए, तो इसे भी कारण के तौर पर देखा जाता है। ठीक, कॉरपोरेट शोषण का नाम दिया जाता है नक्सलियों के विस्तार के लिए। ठीक, इसके अलावा ये कहा गया कि नक्सलियों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अन्य राष्ट्र विरोधी ताकतों का सक्रिय सहयोग मिला और ये सक्रिय सहयोग भी नक्सलवाद के प्रचार प्रसार के लिए बहुत बड़ा कारण बना। ये माना जाता है कि इंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन का ना होना, सेंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन का ना होना, पुलिस और अर्धसैन्य बलों में कोऑर्डिनेशन का ना होना, जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी है और जो सैन्य बल हैं उनके बीच कोऑर्डिनेशन का ना होना, यानी एक विशुद्ध कारण आप बताएंगे समन्वयन का अभाव, विभिन्न प्रकार के समन्वय जो नक्सलियों से लड़ने के लिए चाहिए वो हमारे यहाँ उपलब्ध नहीं है। एक कारण न्यूटन मूवी में दर्शाया गया था कि किस प्रकार नक्सलियों से लड़ने के लिए जो आधुनिक शस्त्र चाहिए, जो प्रशिक्षित सैन्य बल चाहिए, उसके स्तर पर संकट देखा जाता है। नक्सलियों में जब भर्ती होती है तो उस भर्ती का अभियान हमारी पुलिस भर्ती के अभियान से ज़्यादा व्यवस्थित नज़र आता है कई बार, और उसके क्वालिफिकेशंस भी बहुत स्ट्रांग होते हैं। अब ऐसी स्थिति में नक्सलियों से लड़ने के लिए, पहाड़ों पर उनके पीछे दौड़ने के लिए, चलने के लिए हमें कॉम्बैट फोर्सेस की ज़रूरत है, जो हमने ग्रे हाउंड, कोबरा, बस्तरिया इन नामों से बाद में बनाई है। लेकिन प्रारंभिक स्तर पर ऐसी सक्रिय, क्या कहेंगे, कैपेबल फोर्सेस का ना होना भी नक्सली संकट के बढ़ने का एक कारण है। और एक कारण मैंने आपको बताया था कि हमें समय-समय पर मौके मिले कि हम नक्सलवाद को रोक सकते थे। एक सेवेंटीज़ की शुरुआत में था, एक नाइन्टीज़ के अंत में था, लेकिन हम उससे निपटने में विफल रहे। इन सारे कारणों से परे यदि कोई मुझसे एक बड़ा कारण पूछे कि भाई एक कारण बताइए कि नक्सलवाद क्यों नहीं रुक पाया, तो मैं कहूंगा कि नक्सलवाद के संदर्भ में सरकार में रणनीतिक स्पष्टता का अभाव है।
रणनीतिक अस्पष्टता का मतलब है सरकार अभी तक तय नहीं कर पाई है कि नक्सलियों से गोली की भाषा बोलनी है या बोली की। सरकार अभी तक नहीं तय कर पाई है कि नक्सली हमारे राह से भटके हुए लोग हैं या एंटी नेशनल्स या देशद्रोही। सरकार अभी तक ये स्पष्ट नहीं कर पाई है क्योंकि कि उनके खिलाफ सेना का प्रयोग किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। क्योंकि जो लोग नहीं किया जाना चाहिए वो कह रहे हैं कि भाई ये बाह्य सुरक्षा की चिंता नहीं है, सेना तो बाह्य सुरक्षा से लड़ती है। दूसरा, सेना का यदि प्रयोग किया जाता है तो सेना जीरो टॉलरेंस पर काम करती है, तो नक्सलियों के साथ बहुत सारे निरीह आदिवासी या ग्रामीण भी पिसेंगे, उनकी भी हत्याएं होंगी, उनको उन, उनको भी ऑपरेशंस में नुकसान उठाना पड़ेगा। ये भी कहा जा रहा है कि सेना का प्रयोग तो देश के दुश्मनों के खिलाफ किया जाता है, नक्सली तो राह से भटके लोग हैं तो उनके खिलाफ सेना का प्रयोग क्यों किया जाए। तो इस तरीके से भी कई बार प्रश्न बनते हैं कि क्या नक्सलियों के खिलाफ सेना का प्रयोग करना चाहिए, और हमारे गृह मंत्रालय की ये घोषित लाइन है कि नहीं, अभी सेना का प्रयोग करने की कोई स्थिति नहीं है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि सेना का प्रयोग नहीं करेंगे ये एक बात है, लेकिन इसको डिक्लेयर करने की क्या ज़रूरत है। ये डर भी कि शेर आ सकता है, बहुत बड़ा डर होता है बजाय इसके कि शेर पक्का नहीं आएगा। हमारी ये घोषणा, मतलब ये मेरे समझ से परे है या शायद मैं ना समझ पाया हूं, कि नक्सलियों के खिलाफ सेना के प्रयोग ना करने को घोषित रूप में बताने की क्या जरूरत है। आप ये भी तो कह सकते हैं कि हम सेना का सीमित प्रयोग करेंगे, आपदावादिक प्रयोग करेंगे, हम इंटेलिजेंस के लेवल पर प्रयोग करेंगे, जो हम करते भी हैं, हम ड्रोन्स के लेवल पर प्रयोग करेंगे, हम निगरानी के लिए प्रयोग करेंगे, हम कॉम्बैट बटालियंस का प्रयोग करेंगे, हम विशेष बलों का प्रयोग करेंगे, ताकि नक्सलियों में ये डर बना रहे। मुझे अभी भी याद है कि एक बार नागा बटालियन नक्सलियों से लड़ने के लिए छत्तीसगढ़ भेजी गई थी। नक्सलियों में अभी तक खौफ है उस बटालियन का, क्योंकि वो उनकी ही तरह पहाड़ों पर चढ़ने, गुरिल्ला वॉर करने में दक्ष लोग थे। तो ये बताने की जरूरत नहीं है कि नहीं होगा, और इसलिए अब समय आ गया है कि सरकार, और शायद सरकार ने 2014-15 के बाद या 12 के बाद ये रणनीति अपनाई भी है कि नक्सलियों के खिलाफ अब जीरो टॉलरेंस की नीति रहेगी और एक स्पष्ट रणनीति के तहत काम होगा। नीतिगत विरोधाभास की समस्या नक्सलियों से लड़ने में हमारे लिए सबसे ज़्यादा, क्या कहेंगे, कमजोरी का कारण बनी है, और इसलिए नक्सलवाद का प्रचार प्रसार बहुत तेजी से हुआ है, ऐसा कहा जाता है। अब देखिए, हमारी कमियां क्या रही वो एक बात है, लेकिन हमारी कमियों से परे नक्सलियों की ताकत क्या रही ये भी तो एक प्रश्न हो सकता है कि कुछ हम कमजोर थे, कुछ नक्सल समझदार थे, जिसके तहत नक्सली इतने ताकतवर बने। और नक्सलियों की योग्यताओं में जो सबसे पहली चीज है, जो हमारी विफलता थी, हमारी रणनीतिक विफलता थी, उनकी रणनीतिक सफलता है।
और रणनीतिक सफलता यह है कि नक्सलवादियों ने अपने प्रचार प्रसार के लिए एक well defined three phased strategy बनाई है। हम इस स्ट्रैटेजी को बताते हुए ये डर हमेशा बना रहता है कि कोई पूछ लेगा, सर आपको बताई है क्या? तो नहीं, मुझे बताई नहीं है, लेकिन उनके कार्य करने के तरीके से यह देखा जा सकता है कि उन्होंने तीन चरण में अपने विस्तार की रणनीति बनाई है और इन तीन चरणों को उन्होंने अलग-अलग नाम भी दिया है। पहला है तैयारी का दौर, ठीक, the era of preparation. ये वो दौर है जिसमें नक्सली अपनी विचारधारा को फैलाते हैं। ये वो दौर है जिसमें नक्सली अपने समर्थकों को जुटाने का प्रयास करते हैं। ये वो दौर है जिसमें नक्सली शहरों में, गांवों में अपने समर्थक बढ़ाने का प्रयास करते हैं। ये वो दौर है जिसमें नक्सली स्लीपर सेल्स तैयार करते हैं। यानी कुल मिलाकर नक्सलवाद की विचारधारा को, नक्सलवाद के संगठन को, नक्सलवाद के जनाधार को बढ़ाने का प्रयास, ये है तैयारी का दौर। और जब तैयारी का दौर पूरा हो जाता है तब और बुद्धिजीवियों के बीच या फिर कहेंगे दलितों के बीच, वामपंथियों के बीच, कॉमरेडों के बीच, जिसको बोलते हैं ना यूनिवर्सिटी कॉलेजों के समूहों के बीच या पीड़ित किसानों और मजदूरों के बीच नक्सली विचारधारा फैलने लगती है, तो वे दूसरे लेवल पर आते हैं जिसे वो कहते हैं प्रदर्शन का दौर। तो पहला है तैयारी का दौर और दूसरा कहलाता है प्रदर्शन का दौर, इसे कहते हैं एरा ऑफ डिमॉन्स्ट्रेशन। और एरा ऑफ डिमॉन्स्ट्रेशन के अंतर्गत अब नक्सली वैधानिक और गैर वैधानिक दोनों तरीकों से अपनी उपस्थिति दर्ज करवाते हैं। वैधानिक तरीकों में नक्सली आउटलेट्स काम करने लगते हैं, जैसे एनजीओज हैं वो मानव अधिकारों की आवाज़ उठाएँगे, सेना, पुलिस, अर्धसैन्य बलों के बीच सरकार के खिलाफ मुकदमे दर्ज किए जाएँगे, अदालतों का दरवाजा खटखटाया जाएगा, जुलूस निकालकर, झांकियां निकालकर, धरना प्रदर्शन करके सरकार का विरोध जताया जाएगा, यूनिवर्सिटी कॉलेजों में आयोजन करके नक्सली अपनी बात को फैलाने की कोशिश करेंगे। और गैर वैधानिक तरीकों पर फिर हिंसात्मक हमले, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान, सैन्य बलों पर हमले, ये सब उनके प्रदर्शन का दौर है जिससे वो अपनी उपस्थिति दर्ज करवाते हैं। और प्रदर्शन के दौर में कार्य करते करते नक्सली जब किसी क्षेत्र पर अपना नियंत्रण कर लेते हैं तो फिर तीसरा दौर आता है जिसे कहते हैं जन सरकार का दौर। और इस दौर में नक्सली ये घोषणा करते हैं कि सर्वहारा गणतंत्र की स्थापना हो चुकी है। ये नक्सलियों का गोल है, सर्वहारा गणतंत्र, ठीक, पीपल्स रिपब्लिक, जैसे चाइना के संदर्भ में बात की जाती है ना कि स्थापना हो चुकी है, जनता की सरकार की स्थापना हो चुकी है। और इस क्षेत्र में अब वो समानांतर सरकार चलाते हैं जहाँ भारत की प्रभुसत्ता को खुली चुनौती दी जाती है।
जहां वो क्लियरली अपनी विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के माध्यम से भारत की संवैधानिक संस्थाओं को चुनौती देते हैं, जन अदालतें लगाकर अपना न्याय करते हैं और संसाधनों पर अपना पूर्ण नियंत्रण स्थापित कर लेते हैं। जब इतने व्यवस्थित तरीके से कोई काम करेगा तो निश्चित तौर पर उसके सफल होने की संभावना जरूर होगी। दूसरे लेवल पर नक्सली एक प्रभावी संगठन के माध्यम से काम करते दिखते हैं। यदि आप नक्सली पद सोपान को देखेंगे तो ऊपर से लेकर नीचे तक, जैसे पुलिस प्रशासन में होता है ना कि डीजीपी है, आईजी है, डीआईजी है, एसपी है, तो ऐसे ही नक्सलियों का भी ऊपर से नीचे तक जो है area commander, corps commander, zonal commander, जिला कमांडर और सबसे निचले लेवल पर पैदल सैनिक जिनको हम कहते हैं नक्सली सिपाही, ऐसे एक व्यवस्थित पद सोपान के माध्यम से नक्सलियों को काम करते देखा गया है। इसके अलावा नक्सली एक बड़े स्तर से संसाधन जुटाने के लिए भी काम करते हैं। नक्सलियों द्वारा खनन माफिया, वन माफिया, औद्योगिक कार्य करने वालों के साथ रॉयल्टी ली जाती है या संसाधनों के माध्यम से। दूसरे लेवल पर उनके द्वारा डकैती की जाती है, सरकारी संसाधनों की लूट की जाती है। इसके अलावा उनके द्वारा वसूली की जाती है, जिसको हफ्ता वसूली या फियर वसूली कहते हैं, उसके द्वारा वो पैसा वसूलते हैं, लाल सलाम भेजकर पैसा वसूल लेना। इसके अलावा नक्सलियों के पास अब नक्सली अनैतिक व्यापारों से जुड़ गए हैं, वो प्रोस्टिट्यूशन को बढ़ावा दे रहे हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, आदिवासी महिलाओं की तस्करी से नक्सलियों का जुड़ाव देखा गया है। ठीक, ड्रग्स के ड्रग ट्रैफिकिंग, अवैध शराब का व्यापार, तो अनैतिक व्यापार से नक्सली जुड़ रहे हैं। Even child labour, child prostitution और चाइल्ड ट्रैफिकिंग के, के आरोप भी नक्सलियों से लग रहे हैं। और इसीलिए कहा जा रहा है कि नक्सली अपने रास्ते से भटक रहे हैं, क्योंकि वो अनैतिक अवैध कार्यों में भी अब बड़े पैमाने पर संलग्न है। लेकिन इससे उनको बड़े पैमाने पर पैसा मिल जाता है। इसके अलावा देश के अन्य आतंकी संगठनों से और देश विरोधी ताकतों से, विदेशी एनजीओ से भी उनको भारी फंडिंग होती है, जिसके आरोप गृह मंत्रालय के माध्यम से नक्सली संगठनों पर और अर्बन नक्सलीज के संदर्भ में अलग-अलग समय पर लगाए गए हैं। तो ये भी नक्सलवाद की ताकत के तौर पर देखा जाएगा। इसके अलावा नक्सलवादी tactical counter offensive campaign, tactical counter offensive campaign, ये एक घटना है, ये चलाते हैं, जिसके तहत समय-समय पर वो आत्मसमर्पण की बात करके, सरेंडर की बात करके, सीज फायर की बात करके सरकार से टाइम बाय कर लेते हैं और उस समय का प्रयोग अपने आप को मजबूत बनाने में, अपने आप को ताकतवर बनाने में करते हैं। इसी को कहते हैं टैक्टिकल काउंटर ऑफेंसिव कैंपेन। और इसी कैंपेन के दौरान वो बड़े पैमाने पर अपना भर्ती अभियान चलाते हैं या लोगों को अपने से जोड़ने की कोशिश करते हैं। तो ये भी एक तरीका है जिसके माध्यम से नक्सली सफल रहे हैं।
एक और बात या सबसे बड़ी बात जो नक्सलियों को सफल बनाने के लिए सहायक है मुझे लगता है, वो ये है कि वो स्थानीय लोगों का ब्रेन वॉश करने में सफल रहे हैं और इसीलिए उनको लोकल सपोर्ट मिलता है, लोकल इंटेलिजेंस मिलती है और इसीलिए उनकी मुखबिरी पुलिस की मुखबिरी से ताकतवर होती है और वो बड़े पैमाने पर उन घटनाओं को करने में सफल होते हैं जो देश की सुरक्षा के लिए चुनौती है। तो उनके द्वारा आदिवासियों का दिल जीतना, रॉबिन हुड की छवि बनाकर अपने आप को प्रचारित करना, इस मामले में सफल होना भी उनकी बहुत बड़ी ताकत मानी जाएगी या उनकी बहुत बड़ी सफलता के तौर पर देखा जाएगा। तो ये नक्सली सफलता के हैं और हमारी असफलता और उनकी सफलता ही कहीं ना कहीं नक्सलवाद को बड़े पैमाने पर प्रसारित करने का कारण बन रही है। तो नक्सलवाद के कारणों को समझने के बाद हमको ये देखना पड़ेगा कि नक्सलवाद का प्रभाव किस रूप में दिखता है। अब जैसे ये शब्द हमारे सामने आता है कि भाई नक्सलवाद हमको कैसे प्रभावित करता है, तो हमारे मन में स्वाभाविक सी बात है कि हम यही मानेंगे कि नक्सलवाद का दुष्प्रभाव पड़ रहा है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि there are times जब आपको कुछ खराब चीज़ों में भी कुछ अच्छाइयाँ खोजनी चाहिए और निश्चित तौर पर नक्सलवाद के कुछ सकारात्मक प्रभाव भी दिखाई देते हैं। अब यहां समझिए, जब नक्सलवाद विचारधारा की लड़ाई था, जब नक्सलवाद भूमिहीनों की लड़ाई था, जब नक्सलवाद वंचितों की लड़ाई था, जब नक्सलवाद सर्वहारा का संघर्ष था, यानी जब नक्सलवाद ठीक वर्ग संघर्ष की विचारधारा से जुड़ रहा था, तो उस दौर में इसके कई सकारात्मक परिणाम हमको सामने दिखाई दिए, जिसमें सबसे बड़ा परिणाम जो था वो था समाजवादी विचार का मजबूत होना, यानी समानता और न्याय के विचार का मजबूत होना, स्वतंत्रता, समानता और न्याय के साथ जो अगड़ा और पिछड़ा वर्ग है उसकी दूरी का धीरे-धीरे मिटना और वंचितों की लड़ाई जो इन्होंने लड़ी वो अपने आप में एक पॉजिटिव के तौर पर देखा जाता है। तो पॉजिटिव में भूमि सुधार को गति, ये पहला पॉजिटिव बोल सकते हैं आप। भूमिहीनों को भूमि की प्राप्ति, चाहे नक्सलियों के डर से ही हुई हो, ये दूसरे पॉजिटिव के रूप में बता सकते हैं आप। समाज में समतामूलक व्यवहार, ये तीसरे पॉजिटिव के तौर पर बता सकते हैं आप। या फिर सामंतवादी सोच में कमी, फ्यूडल माइंडसेट जो होता है कि मैं अगड़ा हूं तुम पिछड़े हो, वो सोच समाज से मिटने लगी, चाहे नक्सलियों के डर से ही हो।
इसके बाद प्रशासनिक अत्याचार में कमी। अब जो हमने बताया था नक्सलवाद शुरू ही इसलिए हुआ क्योंकि पुलिस वालों ने मिलकर या सरकारी तंत्र ने मिलकर शोषण किया था, तो प्रशासनिक अत्याचार में कमी आई। ये भी नक्सलवाद के पॉजिटिव के तौर पर देखा जाता है। वंचितों का सशक्तिकरण हुआ, वंचितों में अपने अधिकारों की चेतना जगी, आदिवासियों का संगठन हुआ, आदिवासी अपने जल जंगल जमीन की लड़ाई के लिए इकट्ठे हुए या उभरकर सामने आए, राजनीतिक जवाबदेहिता की मांग बढ़ी, प्रशासनिक क्या कहेंगे कार्यकुशलता की मांग बढ़ी, या मेरे संसाधनों पर मेरा अधिकार है, मेरे जंगल मेरे हैं, मेरे खदान मेरी है, मेरा लोहा मेला मेरा है, मेरे खनिज मेरे हैं, ऐसी विचार लोगों के मन में आया। ये सारे नक्सलवाद के पॉजिटिव्स हैं। लेकिन ये पॉजिटिव्स धरे के धरे रह जाते हैं जब नक्सलवाद अपनी विचारधारा से भटक जाता है। और नक्सलवाद अपनी विचारधारा से कैसे भटका, ये अपने आप में प्रश्न है। तो आप कहेंगे कि जब नक्सलवाद ने अपने आप को वंचितों का संरक्षक नहीं संहारक बना दिया, जब नक्सली खुद ही आदिवासियों की हत्या करने लगे, जब नक्सली खुद ही आदिवासियों को लूटने लगे, जब नक्सली खुद ही आदिवासियों से वसूली करने लगे, तो वो गरीबों के रक्षक नहीं भक्षक हो गए। और ऐसी छवि के साथ नक्सलियों का समर्थन जनता नहीं कर सकती। दूसरी बात, जहां नक्सलवाद अपनी रास्ते से भटका, वो पहले निस्वार्थ लड़ाई था, बाद में स्वार्थपरक लड़ाई में बदल गया। लड़ाई पैसों के लिए थी, लड़ाई नेतृत्व के लिए थी, लड़ाई संगठन पर कब्जे के लिए थी। तो जब नक्सलवाद में आर्थिक आकर्षण पैदा हो गया, भ्रष्टाचार आ गया, तो वो अपने रास्ते से भटक गया। तीसरी बात, जब नक्सलवाद ठीक नेतृत्व की लड़ाई से जुड़ गया तो उसमें कमजोरी आ गई। फिर नक्सलवादियों ने कुछ ऐसी नृशंस घटनाएं भी की जिसके कारण उनकी छवि बहुत धूमिल हुई। जैसे उन्होंने बाल संगम बनाया। अब एक तरफ भारत सरकार कह रही है 6 से 14 साल के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा देंगे और राइट टू एजुकेशन दे रहे हैं आर्टिकल 21 ए में। दूसरी तरफ नक्सली बोल रहे हैं 6 से 14 साल के बच्चों को नक्सली भर्ती करेंगे, हाथ में बंदूक देंगे। तो एक इमेज का अंतर तो पैदा होता है। इसी प्रकार नक्सलियों ने रक्षा प्राचीर नाम का विचार लाकर लड़ाई के दौरान महिलाओं और बच्चों को प्रोटेक्शन वॉल बनाकर खड़ा करना शुरू कर दिया। नक्सलियों ने शवों में, जो सैन्य बलों के पुलिस वालों के शव हैं, होते हैं, उसमें बॉम्ब्स रखकर नृशंस हत्याएं करनी शुरू कर दी। तो नक्सलियों की ऐसी सारी घटनाओं के कारण या जन अदालतों में उनके द्वारा गला रेत देना, फांसी पर चढ़ा देना, अंग भंग कर देना जैसे अमानवीय कृत्य किए गए, तो इन सबसे उनका जो स्थानीय जन समर्थन था वो जाता रहा और ये समझ में आ गया कि अब नक्सलवादी विचारधारा के लिए समर्पित वामपंथी कैडर नहीं रहा, अब ये सत्ता संसाधन के लालच में या सत्ता संसाधन के लिए लोलुप लोगों का एक संगठन बनकर रह गया है। और यही कारण है कि 2004 के बाद से या 2000 के बाद से आप ये देखते हैं कि नक्सलियों का जन समर्थन धीरे-धीरे घटता जाएगा। भले ही इस दौर में नक्सली ताकतवर नजर आए, लेकिन नए दौर में नक्सलियों का जन समर्थन घटता जाएगा। और इसके घटने का सबसे बड़ा उदाहरण, नक्सलियों के खिलाफ आदिवासी खुद ही हथियार उठा लेंगे, जिसे सलवा जुड़ूम आंदोलन कहा जाता है। छत्तीसगढ़ के बस्तर रीजन में महेंद्र कर्मा के नेतृत्व में ये आंदोलन चला था, जिसे सलवा जुड़ूम कहा जाता है। सलवा जुड़ूम ये गोंडी भाषा का शब्द है, ठीक। तो सलवा साथ चलो रे के लिए होता है, जुड़ूम शब्द के लिए कहा जाता है ये प्यूरिफिकेशन हंट है। प्यूरिफिकेशन हंट मतलब इसको कहा जाता है शुद्धता की लड़ाई है। सलवा जुड़ूम के बारे में तीन शब्द मैंने कहा हो सकते हैं। एक ये प्यूरिफिकेशन हंट है, दूसरा ये साथ साथ में की जाने वाली लड़ाई है, सलवा मतलब एक साथ, और तीसरा ये कहा जाता है ये जर्नी फॉर पीस है, शांति की यात्रा है। इन सारे नामों, गोंडी शब्द में ये सलवा जुड़ूम का मतलब होता है। इन तीनों का मूल भाव ये था कि नक्सलियों के खिलाफ आदिवासी युवकों की सशस्त्र सेना तैयार की गई, जो नक्सलियों के खिलाफ उसी प्रकार गुरिल्ला लड़ाई लड़ती थी जैसे वो सैन्य बलों के खिलाफ लड़ते थे। तो जब आदिवासी समुदाय के लोग नक्सलियों के खिलाफ हथियार उठा लेंगे, मतलब उनका जन समर्थन जाता रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है। और जब नक्सली अपने रास्ते से भटक गए तो फिर उनके कमजोर होने की स्थितियां बन गईं। इसी दौर में मोदी जी ने छत्तीसगढ़ यात्रा के दौरान ये कहा था कि अब हमें नक्सलियों के खिलाफ थ्री पॉइंट स्ट्रैटेजी से चलना चाहिए। फर्स्ट स्ट्रैटेजी है काउंटर प्रोपोगंडा। काउंटर प्रोपोगंडा का मतलब है यदि वो हमारी इमेज खराब करते हैं तो हम उनकी इमेज खराब करें। हमारे पास ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, हम आदिवासियों को, लोकल जनता को क्यों नहीं दिखा सकते कि हमने स्कूल बनाए थे, नक्सलियों ने गिरा दिए, हमने सड़क बनाई थी, उन्होंने तोड़ दी, हमने आपको बिजली प्रदान करने की बात थी, उन्होंने खंभे उखाड़ दिए। मतलब हम आपका विकास करना चाहते हैं, वो विनाश करना चाहते हैं। दूसरी पॉइंट पर उन्होंने कहा रिवर, रिवर्स प्रोपोगंडा के बाद लोकल इंटेलिजेंस। लोकल इंटेलिजेंस से उनका उनका मतलब था कि जब उनके गुप्तचर हो सकते हैं हमारे बीच तो हमारे गुप्तचर क्यों नहीं हो सकते उनके बीच। तो हमें सिविक एक्शन प्लान के द्वारा नक्सली क्षेत्रों में तीव्र विकास करके वहां की जनता का दिल जीतना होगा, ताकि वो भी नक्सलियों के खिलाफ हमारे मुखबिर बन सके, हमारी मदद कर सकें।
लेवल थ्री पर उन्होंने कहा था रैपिड डेवलपमेंट, हमें इतनी तेजी से विकास करना होगा कि जनता को सोचने का समय ना मिले और जब विकास होता दिखेगा तो वो विकास के विरोधी नक्सलियों से दूर हट जाएंगे। तो ये सारी बातें नक्सलियों से मोह भंग होने के बाद हम चौथे चरण के, जो लास्ट चरण की स्ट्रैटेजी उसमें देखते हैं। हालांकि यहाँ पर हमको ये देखना है कि नक्सलियों की ये सारी अच्छी बातें अब हवा हो गई हैं और इस समय जो दिखाई देता है वो नक्सलियों का दुष्प्रभाव है और ये दुष्प्रभाव कई रूपों में दिखाई देता है। नक्सली घटनाओं का दुष्प्रभाव पहला तो जान और माल के संकट के रूप में दिखता है, दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर के सरकारी संपत्ति के नुकसान के तौर पर दिखता है। तो जान माल की हानि, सरकारी संपत्ति को नुकसान, ये प्रत्यक्ष कुछ घटनाएं हैं। भय का मनोविज्ञान, भय का मनोविज्ञान मतलब जी नक्सली क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के बीच में डर, और ये डर क्वालिटी ऑफ लाइफ आर्टिकल 21 का उल्लंघन है। ये भी देखा जा सकता है कि नक्सली खुले तौर पर संविधान को चुनौती दे रहे हैं, ये खुले तौर पर संप्रभुता को चुनौती दे रहे हैं, ये खुले तौर पर सरकार को चुनौती दे रहे हैं, ये खुले तौर पर रूल ऑफ लॉ को चुनौती दे रहे हैं। ऐसी चुनौती एक संप्रभु सरकार को उचित शोभा नहीं देती, तो इस चुनौती से निपटना जरूरी है, तो इसे भी नेगेटिव के तौर पर देखा जा सकता है। नक्सली के दुष्प्रभाव हमको विकासात्मक अवरोध के रूप में भी दिखते हैं, क्योंकि नक्सली क्षेत्रों में, उनके नियंत्रण क्षेत्रों में विकास कार्यों की प्रगति बहुत धीमी है। बस्तर में टाटा ने भी उद्योग लगाने की बात की थी, लेकिन किसी कारण से उद्योग नहीं लग पाए। यहाँ ना नगरीकरण हो पा रहा है, ना औद्योगिकरण हो पा रहा है, ना बाजार बन पा रहा है, ना व्यापार बढ़ पा रहा है, तो विकास कार्यों का अवरोध हो जाना ये भी एक दिक्कत है। नक्सली क्षेत्रों में प्रशासनिक शून्यता दिखती है, यहाँ पर प्रशासनिक कार्यालयों का अभाव दिखता है, जनता का प्रशासन से जुड़ाव बिल्कुल दिखाई नहीं देता। नक्सली क्षेत्रों में चुनाव करवाना कितनी बड़ी चुनौती है, उस पर एक मूवी बनी थी जिसमें बताया गया था कि नक्सली क्षेत्रों में इलेक्शन सिर्फ एक सांकेतिक प्रयास बनकर रह गए हैं। तो ये अपने आप में संकट है कि हम उन्हें राजनीति की मुख्य धारा से जोड़ नहीं पा रहे हैं। नक्सली क्षेत्र के संसाधनों का दोहन हम बेहतर तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, ये समस्या है। और आज के दौर में जो नक्सलियों का जो सबसे बड़ा दुष्प्रभाव हमारे सामने उभर कर आया है, या जिसे हम नक्सली संकट में सबसे बड़ी समस्या के तौर पर देख रहे हैं, उसका नाम है अर्बन नक्सल्स या शहरी नक्सली। तो शहरी नक्सलवाद जो है वो कोई स्वतंत्र विचार नहीं है कि अलग से कोई नया नक्सलवाद पैदा हुआ। हुआ ये कि वर्ष 2004 में जब सारे नक्सली संगठन मिलकर सीपीआई माओइस्ट के रूप में सामने आए, तो सीपीआई माओवादी संगठन ने अपने नेतृत्व के साथ एक रणनीति अपनाई कि अब हमें अपना प्रसार ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों की ओर करना है और शहरों में हमें ना सिर्फ अपना जनाधार और समर्थक तैयार करने हैं, बल्कि शहरों के माध्यम से ही हमें सरकार के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा, एक दुष्प्रचार की भी शुरुआत करनी है। तो 2004 में दो आर्टिकल्स प्रकाशित हुए। पहले आर्टिकल का नाम था the strategies and the tactics of Indian revolution.
The strategies and the tactics of Indian revolution in 2004, और दूसरे प्रपत्र का नाम था urban perspective our works in urban areas. Urban perspective our works in urban areas 2007। इन दोनों दस्तावेजों की मूल भावना या मूल ध्येय ये था कि शहरी क्षेत्रों में नक्सल समर्थक कैडर और नेतृत्व को तैयार करना है। अब इस संदर्भ में उन्होंने उन फ्रिजाइल एरियाज और वर्गों पर फोकस किया जहां सरकार के खिलाफ गुस्सा बहुत स्वाभाविक था, और ऐसे वर्गों में उन्होंने उनके लिए जो शामिल थे, पहला था दलित समुदाय, दूसरा था आदिवासी समुदाय, तीसरा था बुद्धिजीवी जो सरकार की बुराइयों को निकालने के लिए जुटे रहते हैं, चौथा था विद्रोही कॉमरेड्स जो यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में, ठीक, आप ये कह सकते हैं सरकार के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए रणनीति बनाए रखते हैं। वो यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस जहां वामपंथ का प्रभाव ज़्यादा है, उन्होंने उन पर फोकस किया। उन्होंने उन शहरों पर भी फोकस किया जहां आदिवासी बाहुल्य जनता है, सरकारी शोषण ज़्यादा है, जहां सरकारी अत्याचार की बातें ज़्यादा हैं। और इस तरीके से फोकस करते हुए उन्होंने इन एरियाज में अपने विचारों को प्रसारित करने, फैलाने की क्या की कोशिश की। और इस तरीके से अर्बन नक्सल शब्द उभर कर सामने आया। कुछ लोग कहते हैं कि वर्तमान सरकार का ये षड्यंत्र है कि वो अर्बन नक्सल बोल रही है, लेकिन 2012 में यूपीए सरकार ने भी 128 संस्थाओं के खिलाफ कार्यवाही की अनुमति दी थी। 2012 में यूपीए टू गवर्नमेंट मनमोहन सिंह सरकार ने 128 संस्थाओं को चिन्हांकित किया था और ये कहा था कि ये संस्थाएं, सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट देकर उन्होंने कहा था कि ये संस्थाएं अर्बन नक्सल्स और उनके समर्थकों के तौर पर हैं और अर्बन नक्सल्स जो हैं जंगल में विद्यमान जो नक्सलवादी हैं उनसे ज्यादा खतरनाक लोग हैं। 2013 का एफिडेविट है और इसमें यह कहा गया चूंकि गांव के नक्सली मजबूर नक्सली हैं, जो गरीबी से नक्सली बने, जो बेरोजगारी से नक्सली बने, जो ब्रेन वॉश से नक्सली बने, लेकिन ये जो नक्सली हैं ये पढ़े लिखे, शहरी नक्सल की परिभाषा समझिएगा, संपन्न घरानों से आने वाले, संसाधनों से संपन्न और विचारधारा से विपरीत लोग हैं। यानी अर्बन नक्सल्स मजबूर नहीं मजबूत नक्सली हैं।
मजबूर नक्सली का आत्मसमर्पण भी हो सकता है, मानसिक विचार बदल भी सकते हैं, लेकिन ये जो मजबूत नक्सली हैं ये कभी भी हृदय परिवर्तन की स्थिति में नहीं आते। ये तो नक्सलवाद की पौध तैयार करते हैं, ये नक्सलवाद की खेती करते हैं, ये नक्सलवाद की विचारधारा फैलाते हैं, ये नक्सलवाद का कैडर तैयार करते हैं। और इसलिए मजबूर नक्सलियों के खिलाफ भले ही हमारी रणनीति समझौते की, आत्मसमर्पण की हो, मजबूत नक्सलियों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति होनी चाहिए और इन नक्सलियों को सही कानूनी व्यवस्था के तहत दंडित किए जाने की आवश्यकता है। लेकिन इतना सब कहने के बावजूद या इतनी सब प्रक्रिया के बावजूद ये देखा गया कि अर्बन नक्सलियों के खिलाफ कोई व्यवस्थित कार्यवाही होती हुई दिखाई नहीं दी यूपीए के दौर में। मोदी गवर्नमेंट के दौर में 2018 के करीब अर्बन नक्सली शब्द फिर से बहुत चर्चा में आया और घटना का नाम था महाराष्ट्र में भीमा कोरेगांव इंसिडेंस। और भीमा कोरेगांव इंसिडेंस में यह कहा गया कि प्रधानमंत्री की हत्या का षड्यंत्र रचते हुए कुछ बुद्धिजीवी गिरफ्तार किए गए हैं और इन पर यह आरोप है कि इन्होंने ठीक वामपंथी विचारधारा से प्रेरित होकर सरकार के खिलाफ विद्रोह की योजना बनाई है या सरकारी तंत्र में हत्या की योजना बनाई है। अब भीमा कोरेगांव इंसिडेंट पर देश के बुद्धिजीवी या देश का समाज या देश के समुदाय दो हिस्सों में बंट गए। एक वो था जो ये कह रहा था कि किसी भी स्थिति में देश के विरोध में विचार रखने वालों को स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए, और ऐसी स्थिति में यदि थोड़े भी सबूत हैं कि ये प्रधानमंत्री के खिलाफ षड्यंत्र कर रहे थे, सरकार के खिलाफ षड्यंत्र कर रहे थे, तो इन पर कार्यवाही होनी चाहिए या इनकी गिरफ्तारी सही है। एक दूसरा तबका है वो ये कहता है कि अर्बन नक्सली शब्द को रीइन्वेंट किया गया है दक्षिणपंथी विचारधारा को सही और वामपंथी विचारधारा को गलत साबित करने के लिए, और सरकार द्वारा वो सभी विरोधी दल और विरोधी लोग जो सरकार के खिलाफ टिप्पणी करते हैं, सरकार की आलोचना करते हैं, सरकार उनको डराना, धमकाना और जेल में डाल देना चाहती है ताकि भविष्य में सरकार की सिर्फ तारीफ हो, कोई विरोध ना हो। और इन समर्थकों ने सोशल मीडिया पर एक हैशटैग चलाया जिसका नाम था मी टू अर्बन नक्सल, और बुद्धिजीवियों का एक बड़ा समुदाय इससे जुड़ा जिसका मानना था कि ये वर्तमान सरकार का षड्यंत्र है अपने विरोधियों को दबाने का। अब दोनों ही बातें अतिरंजित और एक पक्षी नजर आती हैं। वास्तविकता यह है कि यदि इन लोगों की गिरफ्तारी बिना आधार के की गई है तो न्यायपालिका इस बारे में संज्ञान लेकर स्पष्ट करेगी और सरकार को इस बारे में फटकार लगाएगी, और सरकार को उसके बाद मेरे ख्याल से क्षमा भी मांगनी चाहिए कि गलती हुई। लेकिन यदि इनकी गिरफ्तारी के कुछ भी आधार हैं जिन्हें सुप्रीम कोर्ट में स्वीकार किया जाता है, मान्य किया जाता है, तो फिर इनको संदेह के आधार पर ही सही राष्ट्र हित के लिए गिरफ्तार करने को गलत नहीं माना जाना चाहिए। तो मेरे विचार से अर्बन नक्सल्स पर जो वि, वि, क्या कहेंगे विरोधाभास पैदा हुआ है, उसकी स्पष्टता तो उनके खिलाफ दायर केस और उनके खिलाफ साबित सबूत ही दे सकते हैं जो न्यायपालिका के अंतर्गत प्रस्तुत किए जाएंगे। हाँ, ये जरूर किया जा सकता है, कहा जा सकता है कि अर्बन नक्सल को आउटराइटली रिजेक्ट कर देना या अर्बन नक्सल है ही नहीं ये कह देना बिल्कुल गलत है, क्योंकि आज हमारे कई शहरों में, अहमदाबाद हो, सूरत हो, मुंबई हो, नागपुर हो, रायपुर हो, आपका रांची हो, ऐसे कई शहरों में, ठीक, जहानाबाद हो, औरंगाबाद हो, कई शहरों में अर्बन नक्सल्स की पट्टियां मिली हैं। कई शहरों में ये देखा गया है कि अर्बन नक्सल्स आम आदमी की तरह, स्लीपर सेल की तरह जीते हुए नक्सलियों के लिए विचारधारा, पैसा, कैडर जुटाने का प्रयास कर रहे हैं। और इसीलिए ये कहना कि अर्बन नक्सली हैं ही नहीं, ये बिल्कुल गलत बात होगी। चाहे वो नारायण सान्याल हों, चाहे वो अमिताभ बागची हों, चाहे वो कोबाद गांधी हों, जिन्हें अर्बन नक्सल्स के तौर पर गिरफ्तार किया गया है, उन्हें रूल ऑफ लॉ के तहत अपना पक्ष रखने का मौका मिलेगा और वो इस बात को स्थापित करें, साबित करें कि उन्होंने राष्ट्र विरोध में कोई कार्य नहीं किया है। यही बात जेएनयू के लोगों पर भी लागू होती है और यही बात दिल्ली यूनिवर्सिटी के उस हिस्से पर भी लागू होती है। यही बात जादवपुर यूनिवर्सिटी बंगाल के अंतर्गत भी लागू होती है और यही बात हैदराबाद यूनिवर्सिटी के लोगों पर भी लागू होती है, जिन पर अर्बन नक्सल्स होने के बार-बार आरोप लगते रहे हैं। They have to prove that they are nationalist and to prove that there is no better platform than our judiciary, or they can have their own, uh, social media platforms where जहां पर वो अपनी बातों को जनता तक पहुंचा सकते हैं या अपने आप को स्थापित करने का प्रयास कर सकते हैं। तो इस प्रकार नक्सलवाद के नकारात्मक प्रभावों में जो वर्तमान में सबसे मुखर शब्द है वो अर्बन नक्सल का हम बता सकते हैं। बाकी इसके जो नकारात्मक प्रभाव हैं आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक सभी संदर्भों में उस पर चर्चा की जा सकती है। अब प्रभावों से आगे जाकर हमें नक्सलवाद के खिलाफ सरकारी प्रयासों पर चर्चा करनी चाहिए कि सरकार ने क्या किया है और फिर हम बताएंगे क्या किया जाना बाकी है। ठीक, भारत सरकार के नक्सलवाद से लड़ने के प्रयास कई हिस्सों में बांटकर समझे जा सकते हैं। मैं इन्हें संवैधानिक प्रयासों के अंतर्गत देखूं, मैं इन्हें वैधानिक प्रयासों के अंतर्गत देखूं मैं इन्हें प्रशासनिक प्रयासों के अंतर्गत बता सकता हूँ, मैं इन्हें विकासात्मक प्रयासों के अंतर्गत बता सकता हूँ, और फिर मैं इन्हें सुरक्षात्मक प्रयासों के अंतर्गत भी बता सकता हूँ। नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई में यदि संवैधानिक सुरक्षा की बात करें तो हमारी प्रस्तावना में वर्णित स्वतंत्रता, समानता, न्याय से जुड़, अखंडता से जुड़े जो विचार हैं वो इसके संदर्भ में देखे जा सकते हैं। हमारे मूल अधिकारों के अंतर्गत चाहे समानता के अधिकार हों, स्वतंत्रता के अधिकार हों, वो इसके एक हिस्सा हो सकते हैं। लेकिन अभिव्यक्त तौर पर यदि हम कहें तो हमारा आर्टिकल 244, जहां संविधान की अनुसूची 5 और अनुसूची 6 का उल्लेख है और जो अनुसूचित क्षेत्रों, जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के लिए विशेष प्रावधान करता है, उसे नक्सलवाद या नक्सलवाद के विरुद्ध सरकारी सुरक्षा के तौर पर, संवैधानिक सुरक्षा के तौर पर देखा जाना चाहिए। इसी प्रकार यदि नक्सलवाद वंचितों की लड़ाई है तो हमारे भाग 16 में वंचित वर्गों के लिए आर्टिकल 330 से 342 के बीच जो प्रावधान किए गए हैं उन्हें भी नक्सलवाद के खिलाफ संवैधानिक सुरक्षा का हिस्सा माना जाना चाहिए। और नक्सलवादी क्षेत्रों में यदि सरकार को प्रभावी कार्यवाही करनी है तो आपातकालीन उपबंधों के तहत भी कुछ हिस्सों पर कार्यवाही कर सकती है। तो ये संवैधानिक प्रयासों के अंतर्गत देखा जाएगा। कानूनी प्रयासों की यदि हम बात करें तो नक्सलवादी क्षेत्रों में ही 1958 से जिस कानून को लाया गया है, भले ही उसे बाद में लगाया गया, armed forces special power act AFSPA, यह कानून नक्सलवादी क्षेत्रों में प्रभावी हो सकता है। दूसरा कानून जो मैंने बताया, prevention of unlawful activity act, गैर कानूनी गतिविधि निवारक कानून 1967, ये इस दिशा में उपयोगी हो सकता है। इसके अलावा 1950 से 2020 तक बहुत सारे प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट्स, निवारक निरोध कानून समय समय पर जारी किए गए हैं, चाहे वो 70 की शुरुआत में मीसा हो, कोफे पोसा हो, 80 के दशक में पोटा हो, 90 के दशक का टाडा हो, रासुका हो, या अभी नेशनल सिक्योरिटी एक्ट हो जिसके तहत आपका एनआईए की का, का गठन 2008 में किया गया है। ये सारे निवारक निरोध कानून जो आर्टिकल 22 के अपवाद के रूप में बनाए जा सकते हैं, वो भी नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई में हमारी सहायता कर सकते हैं। नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई में हम आदिवासियों के वन अधिकार हमने जिससे वापस दिए थे, वन अधिकार संरक्षण कानून, या आज वो 2006 का जो कानून है वह जल जंगल जमीन को लौटाने वाला कानून उपयोगी हो सकता है। या फिर 2013 में भूमि अधिग्रहण और पुनर्वास को लेकर जो कानून लाने की बात की गई, land acquisition and land settlement से जुड़ा जो कानून, भूमि अधिग्रहण और पुनर्वास से जुड़ा जो कानून लाने की बात की गई है, वो भी नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई में सहायक हो सकता है। एस सी एस टी अत्याचार निवारक कानून 1989 का है, या फिर सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट 1975 का है, जो वंचितों को एस सी एस टीज के अधिकारों की रक्षा के लिए है, वो भी हमारे लिए उपयोगी कानून के तौर पर हो सकता है। तो ये सारे कानूनों का उल्लेख यदि कर दें तो एक अलग से हिस्सा बन जाता है कि नक्सलवाद की लड़ाई में कानूनी लड़ाई कहाँ तक लड़ी जा सकती है। अब यदि हम नक्सलवाद की लड़ाई में प्रशासनिक प्रयासों की बात करें, सरकारी प्रयासों की बात करें, तो नक्सलवादियों से बातचीत की रणनीति, समझौते की रणनीति, सीज फायर की रणनीति, या फिर नक्सलवादियों के के संदर्भ में या नक्सलवादी क्षेत्रों में चुनावों को करवाने की नीति, आत्मसमर्पण की नीति, तो मैं इन सबको प्रशासनिक राजनीतिक प्रयासों में मानूँगा। ठीक, बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं, आसद्वार एग्जाम्पल है बिहार का, जहां पर पंचायती राज चुनावों के को इतने प्रभावी रूप से संपन्न किया गया कि गांव वालों ने ही नक्सलियों को वहां से बाहर कर दिया। तो पंचायती राज की रणनीति है, चुनावों की रणनीति है, नक्सलियों को शासन में प्रतिनिधित्व देने की रणनीति है, बातचीत की जो हमने नॉर्थ ईस्ट में अपनाया है नागा अकॉर्ड, मिजो अकॉर्ड, तो वही बातचीत समझौते की रणनीति हम यहां भी अपना सकते हैं। ठीक, इसके अलावा नक्सली क्षेत्रों में प्रशासनिक उपलब्ध उपस्थिति की जाए, नक्सली क्षेत्रों में ई गवर्नेंस को लाया जाए, नक्सली क्षेत्रों में सरकारी कार्यालयों को प्रदान किया जाए, सरकारी कर, कर्मचारियों तक जनता की पहुंच को सुनिश्चित किया जाए, नक्सली क्षेत्रों में पुलिस थानों की व्यवस्था, कलेक्ट्रेट की व्यवस्था, सरकारी कार्यालयों की व्यवस्था, ये सारी व्यवस्था प्रशासनिक प्रयासों के अंतर्गत मानी जाएगी। विकासात्मक प्रयास और सुरक्षात्मक प्रयास, अंततः यही वो दो आधार हैं जहां पर नक्सलियों से लड़ाई लड़ी जा सकती है। और मैंने ये कहा था कि सुरक्षात्मक रणनीति मतलब कठोर रणनीति है और विकासात्मक रणनीति यानी कैसी रणनीति है, उदार रणनीति है। और भारत सरकार ने ये कोशिश की है कि इन दोनों रणनीतियों के तहत नक्सली क्षेत्रों में संघर्ष को आगे बढ़ाया जाए या नक्सली क्षेत्रों में विकास का प्रयास किया जाना चाहिए। तो सबसे पहले यदि हम विकासात्मक रणनीति पर चर्चा करें, ठीक, तो कुछ तथ्यात्मक जानकारियां मैं आप तक पहुंचाना चाहूंगा कि सरकार ने यहां पर कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए हैं, कौन-कौन से कार्य किए हैं। तो इसके अंतर्गत सड़क निर्माण, सरकार की जितनी भी विकास कार्यक्रम हैं, चाहे वो सर्व शिक्षा अभियान से उज्ज्वला तक नक्सली क्षेत्रों में विशेष रूप से पहुंचाए गए हैं। नक्सली क्षेत्रों में कौशल विकास के लिए रोशनी योजना चलाई गई है, जो आदिवासी युवकों के कौशल विकास की योजना है। नक्सली क्षेत्रों में ठीक, इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के लिए अलग से फंड जारी किए गए हैं। नक्सली क्षेत्रों में सिविक एक्शन प्लान के तहत डिजास्टर मैनेजमेंट, आपदा प्रबंधन की दिशा में प्रयास किया गया है। हाल ही में भारत सरकार ने एक योजना लाई है न्यू इंडिया, जिसके तहत देश के 115 पिछड़े जिलों को 2022 तक विकसित करने की बात है। इन 115 में से लगभग 35 जिले नक्सल प्रभावित क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं। ठीक, नक्सल प्रभावित छियानवे जिलों की पहचान कर वहां universal universal service obligation fund को लाया गया है। और यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड जो है ये बेसिकली इन क्षेत्रों में मोबाइल सेवा प्रदान करने से जुड़ा है। तो छियानवे जिलों में यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड के तहत मोबाइल सर्विसेज को विस्तार देने की बात है। ठीक, 2017 से 2020 के बीच मोदी गवर्नमेंट ने नक्सली क्षेत्रों में तीन विशेष कार्यक्रम चलाए हैं। पहला कार्यक्रम है विशेष केंद्रीय सहायता कार्यक्रम, जिसके तहत 30 जिलों में आधारभूत संरचना के विकास के लिए विशेष राशि 775 करोड़ रुपए की राशि जारी की गई है। 17 से 20 के दौर में इसे कहा जा रहा है विशेष केंद्रीय सहायता योजना। दूसरी योजना है फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशन निर्माण योजना। फोर्टिफाइड का मतलब है किलेबंदी वाले, यानी पुलिस स्टेशन के चारों तरफ मोटी-मोटी दीवारें बनाकर उन्हें सुरक्षित किया जाएगा। तो फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशन की योजना के तहत भी 2007 से 17 से 2020 के बीच लगभग 400 पुलिस थानों के पुनर्निर्माण की बात इसके अंतर्गत की गई है। तीसरा, मीडिया प्लान के अंतर्गत 2017 से 20 के बीच पुलिस बल के आधुनिकीकरण की योजना है। इसी के तहत मीडिया का प्रयोग करके रिवर्स प्रोपोगंडा करना, नक्सलियों की विचारधारा को कमजोर करना, सरकार की विचारधारा को जनता तक पहुंचाना, ये सारे विचार यहाँ पर लाए गए हैं। तो विकास परियोजना कार्य का सीधा-सीधा मतलब है कि यहाँ पर सड़क, रोटी कपड़ा मकान दिया जाएगा, सड़क बिजली संचार दिया जाएगा, शिक्षा स्वास्थ्य दिया जाएगा, औद्योगिकरण का प्रयास किया जाएगा, इन क्षेत्रों में कौशल विकास को लाया जाएगा, इन क्षेत्रों में सं-, मोबाइल संचार को विस्तार दिया जाएगा। ये सारी बातें जो हैं ये इसी के अंतर्गत होंगी। इसके अलावा विकासात्मक रणनीति के तहत ही आप पंचायती राज चुनावों को, आत्मसमर्पण की नीति को रख सकते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार की आत्मसमर्पण की नीति बड़ी प्रभावी नीति मानी जा रही है, जिसके तहत नक्सलियों को आश्वासन दिया गया है कि आपके और आपके परिवार की सुरक्षा और आजीवन रोजगार की व्यवस्था, यानी आर्थिक उसकी व्यवस्था की जाएगी। और ऐसा विश्वास मिलने के बाद बड़ी संख्या में यहाँ आत्मसमर्पण की स्थितियां बनी हैं।
अब यदि सुरक्षात्मक रणनीति की बात करें तो सुरक्षात्मक रणनीति का सीधा मतलब है कि नक्सलियों से बोली नहीं, गोली की भाषा में निपटा जाए। और गोली की भाषा में निपटने के लिए नक्सलियों से लड़ाई के लिए इंटीग्रेटेड कमांड बनाई गई है छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा में सभी इंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन वाले दस्तों का निर्माण किया जाता है। तो पहला पॉइंट है इंटीग्रेटेड कमांड। इंटीग्रेटेड कमांड के बाद जो दूसरी चीज की गई है वो है स्पेशल बटालियंस। अलग अलग नाम आपने सुने होंगे, मैंने आपको ग्रेहाउंड फोर्सेस के बारे में बतलाया था। इसी तर्ज पर कोबरा बटालियन भी बनाई गई है, combat battalion for resolute action ये नाम दिया जाता है। तो ग्रेहाउंड फोर्सेस मॉडर्नाइज्ड फोर्सेस हैं और कोबरा बटालियन गुरिल्ला वॉर के लिए फेमस बटालियन है। महिलाओं की बटालियन, ठीक, तो ग्रेहाउंड हमने कहा था ये 1989 के करीब बनी थी, अभी भी चल रही हैं। कमांड जो आपकी कोबरा बटालियन है 2009 में 10 कोबरा बटालियन सीआरपीएफ के तहत होम मिनिस्ट्री ने बनाई थी। इसके अलावा अभी पिछले वर्ष 2018-19 में बस्तरिया बटालियन महिलाओं की लाई गई है, तो ये महिलाओं की बटालियन है लड़ने के लिए। ब्लैक पैंथर कॉम्बैट फोर्स का नाम भी चल रहा है। इसके अलावा बाकी जो हमारी सुरक्षा एजेंसियां हैं वो सब काम कर रही हैं, लेकिन इंटीग्रेटेड कमांड के साथ स्पेशल फोर्सेस ये बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरे लेवल पर यदि हम बात करें कि जब हमारे पास स्पेशलाइज्ड फोर्स हैं, जब हमारे पास इंटीग्रेटेड फोर्सेस हैं, तो हमको ऑपरेशंस चलाने चाहिए। तो ऑपरेशन ग्रेहाउंड हमने कहा था आंध्र प्रदेश में चला था, उसके बाद छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र वाले रीजन में ऑपरेशन ग्रीन हंट चला था, और वर्तमान में जो ऑपरेशन चल रहा है 2017 से लगातार जारी है, उसके चार फेजेस हो चुके हैं, उसका नाम है ऑपरेशन प्रहार, प्रहार वन, प्रहार टू, प्रहार थ्री और प्रहार फोर। इन चार ऑपरेशंस को छत्तीसगढ़ और उसके आसपास के क्षेत्रों में नक्सलियों के खिलाफ लड़ाई के लिए चलाया जा रहा है। दंतेवाड़ा में हुए हमलों के बाद सरकार की रणनीति थी कि इस पर प्रभावी रूप से कार्रवाई की जाए, जिसमें ऑपरेशन प्रहार आया। इसके अलावा सुरक्षा संबंधी व्यय योजना, सिक्योरिटी एक्सपेंडिचर स्कीम को भी यहां पर बहुत महत्वपूर्ण माना गया है, जिसके तहत हम सुरक्षात्मक व्यय नक्सली क्षेत्रों में बढ़ा रहे हैं, चाहे वो पुलिस के आधुनिकीकरण पर हो, चाहे वहां पर तैनात लोगों को अधिक वेतन देने की, बोनस देने की, भत्ते देने की बात हो, चाहे वहां नए हथियार ले जाने की बात हो, चाहे वहां मॉडर्नाइज इक्विपमेंट्स ले जाने की बात हो, नाइट विजन सेंसर्स हैं, अंडरग्राउंड सेंसर्स हैं, या फिर लेज़र बैरियर्स हैं, या सीसीटीवी कैमरेज हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको लड़ाई के लिए नक्सलियों के खिलाफ हमें ज़रूरत, सैन्य बलों को ज़रूरत पड़ती है। तो पुलिस आधुनिकीकरण योजना, इंफ्रास्ट्रक्चरल आधुनिकीकरण योजना, इसे भी सुरक्षात्मक विकास के अंतर्गत समझा जाना चाहिए। ठीक है, अब जब ये सारे प्रयास कर दिए गए तो इन्हीं सारे प्रयासों को एकीकृत रूप में एक प्रयास का नाम दिया गया और उस प्रयास का नाम ही था समाधान। तो मैं अब आपको समाधान बताता हूं कि समाधान क्या है, ठीक है। तो यहां पर समझने की बात यह है कि भारत सरकार ने नक्सलवाद से 2012 के बाद लड़ने के लिए दोहरी रणनीति अपनाई। एक तरफ तो वो विकासात्मक रणनीति से लड़ रहे थे और दूसरी तरफ वो लड़ रहे थे सुरक्षात्मक रणनीति से। इन रणनीतियों को समावेशित करते हुए हमारे पूर्व गृह मंत्री राजनाथ सिंह जी ने 2017 में एक सिद्धांत दिया। 2017 में छत्तीसगढ़ के सुकमा में दो बार बड़े हमले हुए जिनमें सीआरपीएफ के जवानों की नृशंस हत्या की गई। तो तब 2017 मई 2017 में नक्सलवाद की समीक्षा करने के बाद ये कहा गया कि निश्चित तौर पर लाल गलियारे का दायरा धीरे धीरे सिकुड़ता जा रहा है, चूंकि नक्सलवाद अपनी आखिरी सांसें गिन रहा है तो दिया बुझने से पहले थोड़ा तेजी से जलता है और इसलिए अब नक्सली घटनाओं में तेजी से वृद्धि होगी। तो हमें नक्सलवाद से लड़ने के लिए एक मल्टी पॉइंट स्ट्रैटेजी को अपनाना पड़ेगा और उस स्ट्रैटेजी का नाम होगा समाधान। अब ये सुनकर बड़ा आकर्षक लगता है कि इसमें कुछ नया होगा, ठीक, लेकिन समाधान में है वही बातें जो हमने विकासात्मक रक्षात्मक में बतलाई हैं, लेकिन आपसे अलग से पूछा जा सकता है कि नक्सलियों से लड़ने वाली समाधान रणनीति क्या है। तो समाधान में एस का मतलब है स्मार्ट लीडरशिप, ए का मतलब है एग्रेसिव स्ट्रेटेजी, एम का मतलब है मोटिवेशन एंड ट्रेनिंग, ए का मतलब है एक्शनेबल इंटेलिजेंस, ठीक, डी का मतलब है dashboard based review system, H का मतलब है हार्नेसिंग टेक्नोलॉजी, फिर से ए का मतलब है एक्शन फॉर ईच थिएटर, और एन का मतलब है नो टू फाइनेंस। अब ध्यान से समझिए एक एक स्ट्रेटेजी को। स्मार्ट लीडरशिप का सीधा सीधा मतलब था कि हम नक्सलवाद के खिलाफ लड़ने के लिए पॉलिटिकल लेवल से लेकर एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल तक स्मार्ट लीडरशिप को प्रमोट करेंगे। तो नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई में चाहे पुलिस मुख्यालय में नियुक्ति हो, चाहे स्थानीय स्तर पर नियुक्ति हो, ऐसे लोगों को भेजा जाएगा जो टीम को लीड करने, कोऑर्डिनेट करने में सक्षम लोग हों।
एग्रेसिव स्ट्रेटेजी का मतलब है जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाएँगे, हम नक्सलियों के हमला करने से पहले उन पर हमला करेंगे, हम ऐसी इंटेलिजेंस जुटाएँगे जिससे नक्सलियों को संभलने का मौका ना मिले। तो पहली चीज को कहा गया कुशल नेतृत्व, तो दूसरी चीज को कहा गया आक्रामक रणनीति। तीसरे में मोटिवेशन एंड ट्रेनिंग का मतलब है कि नक्सली क्षेत्रों में रहते हुए, घर परिवार से दूर रहते हुए, पुलिस वाले हों, सैन्य बलों के लोग हों, वो निराश हो जाते हैं। ऐसे लोगों को मोटिवेट करने के लिए उनको आर्थिक तौर पर सहायता दी जाए और उन्हें नई नई ट्रेनिंग से जोड़ा जाए ताकि उनका उन क्षेत्रों में रहने का मन बना रहे, मनोबल बना रहे। डैशबोर्ड बेस्ड रिव्यू सिस्टम का उन्होंने सीधा मतलब बताया कि नक्सलवाद के खिलाफ क्या कार्यवाही की गई, उसके क्या परिणाम आए, उसका रेगुलर रिव्यू एंड मॉनिटरिंग होना चाहिए। हर पुलिस थाने में एक डिस्प्ले बोर्ड होना चाहिए जिसमें पता होना चाहिए कि नक्सलवाद की घटनाओं में वृद्धि हो रही है, कमी हो रही है, नक्सलवाद के खिलाफ कितनी कंप्लेंट्स आई हैं। इसी को कहा गया डैशबोर्ड आधारित सिस्टम। यहां पर दो शब्दों को यूज किया गया, केपीआई और केआरआई। की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स और की रिजल्ट एरियाज, मतलब किन किन क्षेत्रों में हमने कैसा प्रदर्शन किया और क्या परिणाम निकला। तो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स और की रिजल्ट एरियाज में डैशबोर्ड बेस्ड सिस्टम काम करेगा। उसके आगे चलकर हार्नेसिंग टेक्नोलॉजी का मतलब साफ था कि यदि उनसे लड़ना है तो कैमरा है, राडार है, थर्मल इमेजिंग है, नाइट विजन सेंसर है, अंडरग्राउंड सेंसर है, हमको इन मॉडर्न टेक्नोलॉजीज से जुड़कर काम करना पड़ेगा। हम परंपरागत तरीके से नक्सलियों से नहीं लड़ सकते। Action plan for each theatre, हर मोर्चे पर योजना का मतलब होगा कि हर जगह नक्सलियों से लड़ाई एक रणनीति से नहीं हो सकती, हर जगह नक्सली अलग-अलग तरीकों से लड़ाई लड़ते हैं, तो हमारा भी उनसे लड़ने का तरीका अलग-अलग होना चाहिए। और नो टू फाइनेंस का मतलब है जो नक्सलियों का रक्त स्रोत है पैसा, उसकी कमान काट देनी चाहिए, चाहे एनजीओज को बैन करना हो सरकार द्वारा, चाहे बोगस कंपनियों पर नियंत्रण लगाना हो, ठीक है, जो आपकी झूठी छद्म कंपनियां थी, या फिर नोटबंदी का निर्णय हो। सरकार के ये सारे निर्णय फाइनेंस को काटने के लिए, यानी इनके वित्त के स्रोतों को समाप्त करने के लिए ही थे, और इसी को कहा गया समाधान की रणनीति, जिस रणनीति के तहत अब नक्सलवाद को रोकने की कोशिश की जा रही है। ठीक, अब इस समाधान के बाद भी यदि कहा जाए कि नक्सलवाद से लड़ने के लिए और क्या किया जाना चाहिए, तो मेरे विचार से सारे समाधान हमने सुझा दिए हैं। हाँ, कुछ बातें जरूर हैं जिन पर जरूर मुखरता से ध्यान दिया जाना चाहिए। पहला, नक्सलियों को मजबूर और मजबूत में बांटकर देखने की जरूरत है, और हमें मजबूर नक्सलियों का सरेंडर और मजबूत नक्सलियों के खिलाफ कार्यवाही की रणनीति अपनानी चाहिए। और दूसरा, पंचायती राज संस्थाओं से उनको जोड़ना, स्थानीय गवर्नमेंट से उनको जोड़ना, उन्हें जन सरकार बनानी है तो चुनाव लड़कर मूल व्यवस्था में आकर वो चुनाव लड़ें और सरकार बनाएं, यानी उनका हृदय परिवर्तन एक प्रभावी तरीका हो सकता है। बाकी ग्रामीण क्षेत्रों का पुनर्निर्माण हो, अबुल कलाम के विचार में पूरा का विचार providing urban facilities in rural areas हो, इस पर ध्यान दिया जाना चाहिए। लघु कुटीर उद्योगों का विस्तार हो, उस पर ध्यान दिया जाना चाहिए। आदिवासी क्षेत्रों में सरकार की उपस्थिति हो, ये सारी चीज़ें यदि हम निरंतर आगे बढ़ाएंगे तो निश्चित तौर पर नक्सलवाद में कटौती होगी। गृह मंत्रालय की हालिया रिपोर्ट में जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसमें ये कहा गया है कि नक्सल प्रभावित क्षेत्रों की संख्या, नक्सल प्रभावित जिलों की संख्या लगातार घट रही है। ठीक, नक्सलवाद का प्रभाव या लाल गलियारे का प्रभाव धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। वर्तमान में नक्सलवाद से सर्वाधिक प्रभावित जिलों की संख्या 30 है, जो 30 जिलों में ही 90% घटनाएं मूल रूप से हो रही हैं। तो यदि हम इनको फोकस करें, अभी जैसे हम कोविड की लड़ाई में red zone, orange zone, green zone बनाकर काम कर रहे हैं, तो यदि नक्सलवाद के भी लगभग 100 जिले बचे हुए हैं और 30 रेड जोन में हैं, तो रेड जोन की स्ट्रैटेजी अलग हो, ऑरेंज जोन की अलग हो, ग्रीन जोन की अलग हो, तो इस लड़ाई को लड़कर हम नक्सलवाद से लड़ पाएंगे। लेकिन नक्सलवाद की लड़ाई से पहले हमको अपने जीवन की अस्तित्व की लड़ाई लड़ना है और उस लड़ाई को लड़ने के लिए ज़रूरी है कि आप लोग घर में रहें, सुरक्षित रहें और पढ़ाई करते हुए अपने भविष्य के लिए लगातार काम करते रहें। धन्यवाद।